नमस्कार दोस्तों, ग्रेजुएशन बूस्टर में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बीटा गामा फंक्शन। जो बीटा गामा फंक्शन है ये एक्चुअली दो फंक्शन है, एक है बीटा फंक्शन, एक है गामा फंक्शन। ये दोनों के दोनों एक प्रकार के समाकलन है। इन्हें आयलर का, आयलर जो मैथमेटिशियन थे लियोनार्ड आयलर, तो जो आयलर थे, आयलर के नाम पर ही इनको दो समाकलन के नाम से भी जाना जाता है। आयलर का प्रथम समाकलन, first integral of Euler and second integral of Euler, Euler का प्रथम समाकलन और आयलर का द्वितीय समाकलन। बाद में इनको बीटा गामा फंक्शन का नाम में ऐड किया गया। तो क्योंकि आयलर को सम्मान, क्योंकि आयलर ने ये जो है बीटा गामा फंक्शन जो है ये सबसे पहले इंट्रोड्यूस करवाए थे, सबसे पहले दिए थे या डिराइव किए थे, या यूँ मानिए कि ये उनकी डिस्कवरी थी। तो उन्होंने जब दिए थे तो उन्हीं के नाम को सम्मानित करने के लिए, उनका नाम का सम्मान देने के लिए इनको आयलर का प्रथम एवं द्वितीय समाकलन भी कहते हैं। तो कंफ्यूज मत होइएगा, कई बार नाम में चेंज हो, आयलर का प्रथम एवं द्वितीय समाकलन। और वैसे तो देखिए तो आयलर ने बहुत कुछ दिया है मैथमेटिक्स को, बहुत बहुत कुछ दिया हुआ है। तो अगर आप आयलर का सम्मान देंगे तो आपके जो खासकर जो बीएससी की मैथमेटिक्स है उसका बहुत बड़ा हिस्सा तो आयलर के नाम पे ही चला जाएगा। तो इसलिए हम इसलिए आयलर का जो नाम है वो बहुत कम यूज़ करते हैं। आयलर अपने आप में मैंने रिनाउंड थे, पूरी तरीके से रिनाउंड थे कि आयलर के बारे में कौन नहीं जाता जो ग्रेजुएशन पढ़ रहा हो। तो और ग्रेजुएशन क्यों, अगर आप हिस्ट्री में भी जाके देखें तो one of the best mathematician जिसने सबसे ज़्यादा रिजल्ट पब्लिश किए, सबसे ज़्यादा रिजल्ट पब्लिश किए, सबसे ज़्यादा रिसर्च मैथमेटिक्स में की, सबसे ज़्यादा डिस्कवरी इन्वेंशन जिसने किए, वो लियोनार्ड आयलर ही थे। एक्सेप्शनल थे वो, जीनियस थे मैथमेटिक्स के। ये यूँ मानिए आप तरह से देखा जाए तो मैथमेटिक्स की जो उस दौर में, जिस दौर में मैथमेटिक्स का उद्गम हुआ या जिस दौर में मैथमेटिक्स बहुत तेज़ी से आगे बढ़ी, वो आयलर का ही सबसे बड़ा रोल आपको वहाँ नज़र आता है। तो आयलर तो अद्भुत थे, अद्भुत थे, ठीक है ना। पढ़िए जितना बहुत मज़ा आएगा, क्योंकि जैसे आप शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान को पढ़ते हैं, देखते हैं उनके जीवन में क्या हो रहा है, वो घटित होता हुआ समझना चाहते हैं। वैसे कभी आयलर के बारे में पढ़िए, क्योंकि हमारे मैथ्स के तो करता धरता है एक तरह से ये। तो इनके बारे में जितना पढ़ेंगे आप उतना मोटिवेट होंगे मैथ्स पढ़ने के लिए, तो ज़रूर पढ़िएगा इनके बारे में। तो ये जो आयलर का प्रथम समाकलन था, ये आगे जाके इसे बीटा फलन का नाम दिया गया। याद रखिएगा ये फलन भी है, समाकलन भी है। अब आप सोचेंगे सर फलन समाकलन कैसे बन गए, तो हमने कब कहा था कि फलन समाकलन नहीं हो सकते? क्या आपको किसी टीचर ने ऐसा कहा कि एक फलन जो है वो समाकलन नहीं हो सकता? अगर ऐसा कहा है तो गलत कहा है। फलन कुछ भी हो सकता है, फलन की कुछ शर्तें हैं, अगर उसको पूरा करता है तो फिर वो कुछ भी हो सकता है। शर्तें हैं भाई, फलन क्या है, एक शर्तों का नाम है। अगर वो शर्तें कोई भी पूरी करता है तो वो फलन है, चाहे फिर वो समाकलन हो, चाहे वो अवकलन हो और चाहे वो कुछ और हो, ठीक है ना। तो फलन किसी चीज़ से बंधा हुआ नहीं है, अगर आपने बांधा है तो आप गलत है। उसकी परिभाषा के साथ जो भी जस्टिफाई करता है कि भाई ये परिभाषा है, इसके ऊपर जो खरा उतरता है वो फलन है, ठीक है।
तो एक एक करके मैं बीटा फलन के बारे में आपको यहाँ पे रिकॉल करवाऊंगा, डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि डिटेल में बहुत बहुत कुछ है इसके बारे में बताने के लिए, और बताने लगूंगा तो लंबा टाइम चाहिए होगा मुझे, जो कि मैं डिटेल लेक्चर में ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो यहाँ पे दोबारा से वो रिकॉल, दोबारा से वो सारी डिटेल बताना सही नहीं है। यहाँ तो हम ग्रेजुएशन बूस्टर में मैं सिर्फ आपको बताने वाला हूँ कि क्या पूछा गया है, क्या पूछा जा सकता है और किस किस लेवल पे कैसे कैसे क्वेश्चन आए। सेकंड ग्रेड के लेवल पे क्या बना है अब तक इसमें, फर्स्ट ग्रेड के लेवल में क्या बनता है और कॉलेज लेक्चर में, क्योंकि टॉपिक ऐसा है जो तीनों ही लेवल पे आपको मिलता है। तो बेहतर है कि मैं आपको तीनों का थोड़ा सा आइडिया दे दूं। देखिए मैथ्स का कोई भी टॉपिक ईजी नहीं है, कोई टफ नहीं है, वो लेवल पे है। अगर आप उसको कौन से लेवल पे पढ़ते हैं उसके हिसाब से उसके तय कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे यही है क्वेश्चन, अगर आप सेकंड ग्रेड की बात करें, सेकंड ग्रेड में बहुत बहुत इजी क्वेश्चन आता है इस टॉपिक से, बहुत इजी, मतलब यूँ मानिए एक तरह से मक्खन सा क्वेश्चन आता है, इतना मतलब स्लाइटली एकदम इजी सा क्वेश्चन आता है। और जो क्वेश्चन की संभावना है यहाँ पे, एक सिंगल क्वेश्चन की संभावना है पेपर में पूछे जाने की, सिंगल क्वेश्चन अभी तक जो ट्रेंड चलता आ रहा है उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया है। हाँ, बाई चांस अगर बढ़ाना चाहें तो एक से दो क्वेश्चन हो सकते हैं, बस दो से तो ऊपर टॉपिक का इतना भार ही नहीं है, इतना है ही नहीं कि दो टॉपिक तक क्वेश्चन जाए। तो एक सिंगल, जहाँ तक मैं अगर, अगर आप मुझे कहें कि सर बांध दीजिए, तो मैं कहना चाहूँगा कि मोस्ट प्रोबेबली एक ही क्वेश्चन इससे आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक एक क्वेश्चन करके, है ना, बूंद बूंद से सागर बढ़ता है, तो वैसा ही आपके साथ ये भी होने वाला है। एक एक क्वेश्चन आप उठाते जाइए, कभी द्विसमाकलन का एक क्वेश्चन, कभी अनंत स्पर्शी का एक क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन करते करते आपकी नैया पार लगा देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक एक फलन के बारे में बात करता हुआ चला जाता हूँ, उसके बेसिक फॉर्मूले याद दिला देता हूँ ताकि आपको आसानी हो सब कुछ याद करने के बाद फिर हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक। चलिए सबसे पहले है बीटा फलन। देखिए बीटा फलन को डिनोट किया जाता है बी से, बी, और ये दो चरों वाला फलन होता है। रिपीट कर रहा हूँ, कई बार आपसे छोटे क्वेश्चन में पूछ ले कि बीटा फलन कितने चरों का होता है, दो चरों का होता है, ठीक है, एम और एन। अब आप यहाँ एम और एन देने का नाम नहीं, आप एक्स वाई भी नाम दे सकते हैं, कुछ भी है। दो चरों का मतलब दो चर, दो चरों का नाम आप क्या रखना चाहिए, कुछ है किसी के दो बच्चे, वो क्या नाम रखना चाहे, जो चाहे रख सकता है, जो चाहे वो रख सकता है। बस बात यह कि दो बच्चे हैं ना उसके, दो बच्चे, नाम नाम उसकी मर्जी है। ये इंटीग्रेशन है, जैसे मैंने बताया था आइलर का प्रथम समाकलन है, जीरो टू वन, रिपीट कर रहा हूँ, जीरो टू वन, एक्स की power m minus one, one minus x की पावर एन माइनस वन और डी एक्स। यहाँ एम और एन पे बेटा बहुत ध्यान रखिएगा, एम और एन के सभी मान यहाँ पे अलाउड नहीं है। एम और एन के जो मान अलाउड है वो ग्रेटर देन जीरो है, जीरो भी अलाउड नहीं है, जीरो भी अलाउड नहीं है। एम और एन जो ग्रेटर देन जीरो है वो अलाउड है, ठीक है। अगर आपने एम और एन का मान जीरो या जीरो से कम रखा तो ये समाकलन काम ही नहीं करेगा, काम नहीं करेगा मतलब इसका आंसर ही नहीं आएगा, जब आंसर ही नहीं आएगा तो बीटा का मान भी नहीं आएगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि एम और एन बड़ा हो जीरो से, ये आपको ध्यान रखना है।
अच्छा, दूसरा ये है कि x के पदों में लिखा जाए या y के पदों में लिखा जाए या z के पदों में लिखा जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपने ये बात पढ़ा होगा कि निश्चित समाकलन में आपका समाकलन चर जिसके सापेक्ष आप समाकलन करते हैं वो x हो, y हो, z हो, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। सिर्फ नाम है वो, वो इंटरमीडिएट है, वो थोड़ी देर के लिए आया, थोड़ी देर बाद चला जाएगा। अगर मैं यहाँ x उठा के y लिख दूँ या y उठा के z लिख दूँ या z उठा के u लिख दूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि समाकलन लिमिट वाला है ना, लिमिट वाले समाकलन में चर के नाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। क्लियर है? ये बीटा फलन है। बीटा फलन की कुछ खास बातें भी होती है, कुछ कमाल की बातें हैं बीटा फलन के बारे में, जो कि हम यहाँ पे वन बाय वन प्रॉपर्टीज़ कहते हैं इनको, इनको परगुण कहते हैं, विशेषताएं कहते हैं, जो हम पढ़ने वाले हैं, मैं बताने वाला हूँ आपको। सबसे पहली कमाल की प्रॉपर्टी जो इसके अंदर होती है वो होती है सिमेट्री। सिमेट्री, सिमेट्री का मतलब है सममित। ये सममित का मतलब क्या है? सममित का मतलब होता है एक जैसा बिहेव करना, सिमेट्री दर्शाना। मतलब कई बार आप कहते हैं कि चेहरा जो है वो सिमेट्रिक है, मतलब आपका चेहरे का लेफ्ट हिस्सा और राइट हिस्सा एक जैसा है, इसे कहते हैं सिमेट्री। तो यहाँ पे भी आपको सिमेट्री मिलेगी किसके प्रति? एम और एन के प्रति। एम और एन के प्रति का मतलब है अगर मैं एम की जगह एन ले लूँ और एन की जगह एम ले लूँ, आपस में अदला बदली कर दूँ तो बीटा फलन का मान चेंज नहीं होता है, उसका मान सेम रहता है। अगर आप आपस में इंटरचेंज कर दें दोनों को तो इससे आपका मान नहीं बदलता है। मैं क्या कहना चाहता हूँ, एग्जाम्पल से बता देता हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ कि बीटा का मान, मान लीजिए बीटा थ्री टू है और आपने बीटा टू थ्री का मान निकालना चाहते हैं, तो ये दोनों बराबर होंगे। इसलिए नहीं कि थ्री आगे है टू पीछे है, तो टू आगे और थ्री पीछे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके बाद में जो सेकंड रिजल्ट है वो बड़ा कमाल का रिजल्ट है, वो है कि बीटा फलन जो है उसकी लिमिट ज़ीरो से वन थी, इसका एक इनफाइनाइट फॉर्म भी है, बीटा फलन ही है वो भी, वो भी बीटा फलन है, इसी का एक अन्य रूप कहा जाता है, इसको सेकंड फॉर्म कहा जाता है। इंटीग्रेशन होता है ज़ीरो टू इन्फिनिटी, ज़ीरो से अनंत, अनंत रूप कहलाता है ये, और ये होता है x की पावर m माइनस वन बटे वन प्लस एक्स की पावर m प्लस एन, ये इनफाइनाइट फॉर्म कहलाता है इसका। हाँ, जैसे कि मैंने बताया कि आप m की जगह n और n की जगह m रख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो कोई ज़रूरी नहीं x की पावर m माइनस वन रखें, आप x की पावर n माइनस वन भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये जो फॉर्मूला है बीटा का ये m और n के प्रति सिमेट्रिक होता है, तो इसलिए आप चाहें तो अदला बदली कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये इनफाइनाइट फॉर्म कहलाता है, ये बहुत पॉपुलर फॉर्म है, काफ़ी यूज़ होती है ये, तो थोड़ा सा इसका ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा पावर का ध्यान रखिएगा। अधिकतर जो मैं अपने हिसाब से बताता हूँ कि मुझे जो कन्फ्यूज़न होती है वो होती है कि पढ़ते हैं तब तो ठीक है, लेकिन थोड़े दिनों बाद में, दस दिन पंद्रह दिन बाद में कि x की पावर m थी या m माइनस वन थी, तो याद रखिएगा m माइनस वन है, क्योंकि कईयों में m पावर भी आएगी, अभी आगे जैसे फॉर्मूले पढ़ेंगे कईयों में m पावर भी आएगी, तो कन्फ्यूज़न होती है। तो कोशिश करें कि चीज़ों को कहीं लिख ले ताकि आपको याद करने में आसानी हो, ठीक है। ये सेकंड फॉर्म है। एक थर्ड फॉर्म और होती है बीटा की, जो ट्रिग्नोमेट्री फॉर्म कहलाती है, त्रिकोणमिति के रूप में कहलाती है, वो होती है बीटा एम एन बराबर टू बाहर, टू बाहर ध्यान रखिएगा, टू बाहर, जीरो से पाई बाई टू, ठीक है, साइन की power two m minus one theta, चाहो तो आप एक्स भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, two n minus one theta and d theta. ये फॉर्म भी हमारी बीटा की होती है। तो बीटा की तीन फॉर्म है। बेटा मैं यहाँ पे एक चीज़ याद दिलाना चाहूँगा कि जो चीज़ें जब जब आप बूस्टर कोर्स में है तो मैं आपको बहुत बेसिक चीज़ें जो है जो काम आती है वो बताने वाला हूँ। इनके डेरिवेशन पार्ट है वो आपको जानने चाहिए, क्योंकि कहाँ से आए, क्योंकि वो खाली जगह क्रिएट करता है। जैसे अभी ये है, मैंने कहा कि ये होता है, अब आपने कहा हाँ होता है, मान लिया ठीक है, लेकिन कैसे होता है, क्यों होता है, वो जगह तो खाली रह गई ना। और इंसान हर चीज़ के बारे में पूरी जानकारी चाहता है ताकि वो संतुष्टि मिले। वो संतुष्टि नहीं मिलती है आपको जब का जगह खाली होती है तो संतुष्टि नहीं मिलती है। तो वो संतुष्टि अगर पूर्ण करना चाहते हैं तो डिटेल लेक्चर ज़रूर देखें, क्योंकि उनकी जगह कोई नहीं ले सकता। डिटेल एक्सप्लेनेशन की जगह कोई नहीं ले सकता। शॉर्ट एक्सप्लेनेशन शॉर्ट ही होता है। तो ठीक है, ये तीन फॉर्मूले हो गए। तो इससे बाहर निकले, आगे आते हैं हमारे गामा फलन के ऊपर। गामा फलन या गामा फंक्शन, जैसे बीटा फलन था वो टू वेरिएबल फंक्शन था, ये टू वेरिएबल नहीं होता, ये वन वेरिएबल होता है। ये भी इंटीग्रेशन है, बिल्कुल इंटीग्रेशन है। गामा फंक्शन को गामा से रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे जैसे एफ यूज होता है, कोई दिक्कत नहीं, जैसे एफ होता है, जी होता है, एच होता है, वैसे ही गामा ये फलन का प्रतीक चिन्ह है। और फलन किसका है, एन का। Gamma function of n, gamma function of n. और कैसे डिफाइन किया गया, कैसे परिभाषित किया गया, जीरो से अनंत ई की पावर माइनस एक्स, एक्स की पावर एन माइनस वन और डी एक्स, इस तरीके से इसको परिभाषित किया गया। क्लियर है यहाँ पे? और यहाँ पे भी आपको याद दिला दूं, एन का मान जीरो से बड़ा होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है यहाँ पे। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ई की पावर माइनस एक्स होता है, एक्स की पावर एन माइनस वन होता है, डी एक्स होता है। इस समाकलन का नाम ही गामा एन है, ये गामा एन है। अब गामा एन में कई खास बातें हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे जाननी चाहिए। कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो बहुत काम आते हैं हमारे। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट है कि गामा जीरो का मान माइनस इनफाइनाइट होता है, ठीक है, जो कि इसका मतलब है गामा अगर आप जीरो का मान निकाल रहे हैं तो वो सेंसलेस है, बिल्कुल भी ना निकाले, कोई काम का नहीं है। एक बात नंबर फर्स्ट, ये लिख लीजिए कहीं भी। दूसरा, अगर गामा एक बटा दो का मान आप निकालें, गामा एक बटा दो, तो उसका मान रूट पाई होता है। रूट पाई, बेटा गामा में और अंडर रूट में थोड़ा फर्क का ध्यान रखिएगा। गामा में आप मोड़ते नहीं है, अंडर रूट में आप मोड़ते हैं। गामा एक बटा दो का मान रूट पाई होता है, ठीक है। नंबर तीन बात, गामा एक का मान एक होता है।
ठीक है, ये कुछ खास बातें हैं, खास मान है ये। इन खास मानों पर कुछ और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है, वो आप लिख लीजिए, ताकि आप, क्योंकि यहाँ से आपके मन में कुछ क्वेश्चन और तैयार हो गए होंगे कि सर गामा एक का मान एक है, दो का मान, तीन का मान, तो उसका इलाज है हमारे पास। उसका इलाज ये है कि अगर गामा में एन है, गामा में एन है तो ये इसे आप फैक्टोरियल में लिख सकते हैं। फैक्टोरियल में ये एन माइनस वन हो जाएगा, लेकिन, लेकिन याद रखिएगा एन जो है वो पूर्णांक होना चाहिए, धनात्मक पूर्णांक या प्राकृत संख्याएं होनी चाहिए। अगर एन का मान एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा चार, इस बात का ध्यान ज़्यादा रखिएगा, इस लाइन का ध्यान ज़्यादा रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एन का मान आप एक रखें, दो रखें, तीन रखें, चार रखें, पाँच रखें, छः रखें, सात रखें, आठ रखें, नौ रखें, दस रखें, एक बटा दो ना रखें, तीन बटा दो ना रखें, पाँच बटा दो ना रखें। इस फॉर्मूले की अपनी एक वैलिडिटी है। जैसे होता है दवाइयों के साथ कि ये दवाई आपको ऐसे लेनी है या ऐसे लेनी है, तो वो नियम है। अगर आप वो नियम से नहीं लेंगे तो दवाई ना तो असर करेगी, हो सकता है उल्टा नुकसान भी करे। तो सेम यहाँ पे भी वैसे के वैसे प्रिकॉशन है, आपको ध्यान रखना है। प्रिकॉशन क्या है कि एन का मान नेचुरल नंबर होना चाहिए। अगर आप नेचुरल नंबर को नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ कि नेचुरल नंबर होते हैं एक, दो, तीन, चार, डैश डैश डैश, इनमें से आप कुछ भी रख सकते हैं। मैं थोड़ा सा इसको सॉल्व करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए गामा पाँच का मान आपको निकालना है, तो गामा पाँच जो है वो फैक्टोरियल में एक कम हो जाता है। गामा पाँच को फैक्टोरियल में चार कहते हैं। अब आप कहेंगे सर ये तो गामा फैक्टोरियल एक है। नहीं बेटा, गामा फैक्टोरियल एक नहीं है। कोइंसिडेंटली ये पूर्णांकों पे दोनों में थोड़ा रिलेशन है। जैसे आप एक बटा दो रखेंगे, एक बटा तीन रखेंगे तो गामा का मान तो आता है एक बटा दो पे, लेकिन फैक्टोरियल का नहीं आता। तो ये जो है कुछ गुण मिलते हैं इनके, सारे गुण नहीं मिलते हैं, ये ध्यान रखिएगा। सिर्फ पूर्णांकों पूर्णांकों की ये बात सही है, पूर्णांकों से बाहर निकलेंगे एक बटा दो, एक बटा तीन, पाँच बटा चार, सात बटा तीन, इन पे जब हम जाएंगे तो ये काम करना बंद कर देगा ये रिलेशन। इस रिलेशन की एक वैलिडिटी है, उतना ही ध्यान रखिएगा। तो गामा चार हो गया, फैक्टोरियल सॉरी फैक्टोरियल गामा पाँच बराबर फैक्टोरियल चार, और फैक्टोरियल चार आपको खोलना आता है, चार इंटू तीन इंटू दो इंटू एक, सॉरी मैं तीन खा गया बीच में, तीन दो एक, और जो कि आपका हो गया ट्वेंटी फोर। ये लीजिए फैक्टोरियल फोर यानी ट्वेंटी फोर। गामा फाइव कितना हुआ ट्वेंटी फोर। सीरियल। चलिए नहीं समझ में आया, चलिए कुछ और एग्जाम्पल ले लेते हैं। गामा सेवन है, गामा सेवन है तो फैक्टोरियल में ये एट हो जाएगा, और फैक्टोरियल एट आपको खोलना आता है क्योंकि आठ फैक्टोरियल में खोलना क्या है, बस उल्टा चलना होता है। आप उल्टा चलिए, ये आपका खुल जाएगा। क्लियर है? रिपीट कर रहा हूँ, लेकिन गलत है ये। कब गलत है? अगर आपने मान लीजिए पाँच बटा दो रखा रहा, आपने समझदारी लगाई कि सर आपने कहा था ना पाँच बटा दो है तो जो भी है फैक्टोरियल में एक कम हो जाएगा, पाँच बटा दो में से एक गया, तीन बटा दो हो गया, तो ये गलत है ना, क्योंकि फैक्टोरियल फैक्टोरियल काम नहीं करता है अर्धकों के साथ या अपूर्णांशों के साथ, मतलब दशमलव वाले जो पार्ट वाले हिस्से होते हैं या ऐसी संख्या जो पूरी पूरी नहीं कट रही है उनके साथ ये पूर्ण, ये सिर्फ सीधी सीधी बात है किसके लिए काम नहीं कर रहा है ये क्यों बताऊं, ये बता देता किसके लिए काम करता है। फैक्टोरियल सिर्फ और सिर्फ धनात्मक पूर्णांकों के लिए काम करता है, ये बात सही है। एक दो तीन चार पाँच छः, हाँ जीरो के लिए भी आप काम ले सकते हैं, बस इससे ज़्यादा आप दशमलव वाले जो पार्ट है उनके लिए काम में नहीं ले सकते, माइनस के लिए काम में नहीं ले सकते। तो इस फॉर्मूले की लिमिटेशन है, उनका ध्यान रखिए, लिमिटेशन क्रॉस मत करिएगा। चलिए आगे चलते हैं, नंबर दो पे आते हैं, जो कि बहुत अच्छा रिजल्ट एक और है, जिसको कहते हैं पुनरावर्ती संबंध, रिपीटेशन फॉर्मूला कहते हैं। पुनरावर्ती संबंध ये भी कमाल का संबंध है और कमाल का ये तरीका है, हमारी मदद करेगा। पुनरावर्ती संबंध ये कहता है गामा टू गामा का रिलेशन है, गामा एन प्लस वन बराबर होता है एन गामा एन। अच्छा, इस फॉर्मूले की बस अच्छी बात है कि इस फॉर्मूले पे वो लिमिटेशन लागू नहीं है जो उस पर थी कि पूर्णांक पूर्णांक चाहिए, नहीं कोई पूर्णांक की जरूरत नहीं है, बिना पूर्णांक के भी ये चलता है। अगर तीन बटा दो, पाँच बटा सात, आठ बटा ग्यारह, नौ बटा दस कोई भी हो, सब पे चलता है, ये सब पे चलता है, ये अच्छी बात है, ये बेटा सब पे चलता है। ठीक है, आइए मैं समझाता हूँ। जैसे सपोज कीजिए आपको गामा सात बटा दो का मान चाहिए, ठीक है, गामा सात बटा दो का मान चाहिए, तो गामा सात बटा दो को आप लिख सकते हैं पाँच बटा दो प्लस एक लिख सकते हैं, बराबर सात बटा दो ही होगा। इस फॉर्मूले को अब अप्लाई किया जा सकता है, जिसमें क्या होगा कि अगर आपका n प्लस वन है तो n गामा n हो जाएगा, मतलब पाँच बटा दो बाहर और पाँच बटा दो गामा के अंदर हो गया, कर सकते हैं। अभी फॉर्मूला रुका नहीं है, अभी और काम में लिया जा सकता है। पाँच बटा दो बाहर, अंदर वाला पाँच बटा दो है उसको आप लिख सकते हैं तीन बटा दो प्लस वन, दोबारा से काम आ जाएगा क्योंकि रिपीटेशन फॉर्मूला का नाम ही रिपीटेशन है, बार बार आप रिपीट कर सकते हैं। तीन बटा दो बाहर, तीन बटा दो अंदर, फिर अंदर वाले तीन बटा दो को फिर कर लीजिए, पाँच बटा दो, तीन बटा दो, अंदर वाले तीन बटा दो को लिख लिया एक बटा दो प्लस एक, पाँच बटा दो, तीन बटा दो, दोबारा से गामा एन प्लस वन बराबर n gamma n, n gamma n. अब और पीछे जाने की जरूरत है नहीं, क्यों? क्योंकि गामा एक बटा दो का मान ऊपर है जो कि रूट पाई है, मैंने आपको लिखाया था, गामा एक बटा दो रूट पाई होता है, ये आपका रूट पाई हो गया। पाँच बटा दो, तीन बटा दो, एक बटा दो और रूट पाई, ये लीजिए। और था कितना? था कितना? सात बटा दो। अब उम्मीद करता हूं कि अब आपको ये खोलना भी आ गया होगा। अब क्यों मैं बार बार पुनरावर्ती फॉर्मूले को बोलूं, सीधा सीधा समझिए। अगर सात बटा दो है तो एक कदम पीछे से चलिए और एक कदम पीछे चलते जाइए। सात बटा दो में से एक कम किया पाँच बटा दो, फिर एक कम किया तीन बटा दो, फिर एक कम किया एक बटा दो और फिर लास्ट में रूट पाई। ठीक है, चलिए एक एग्जाम्पल से हम बात कर लेते हैं और एक एग्जाम्पल ट्राई कर लेते हैं। ग्यारह बटा दो है, एक कदम पीछे चलिए, रिपीट कर रहा हूँ, क्या करने वाला हूँ, यही पुनरावर्ती सूत्र ही काम में लेने वाला हूँ, लेकिन इतना क्यों लिखूं। अब सीधा शॉर्ट ट्रिक पे आ जाता हूँ। शॉर्ट ट्रिक का मतलब है अब सीधी बात कर लेता हूँ डायरेक्ट। हुआ क्या है, एक एक कम करके तो बाहर निकाल रहे थे आप, यही तो कर रहे थे। इस फॉर्मूले का मतलब क्या है, एक कम करो बाहर अंदर, फिर एक कम करो बाहर अंदर, फिर एक कम करो बाहर अंदर। बाहर अंदर का मतलब पहले एक कम किया, पहले एक कम किया आपने, एन हो गया, एन बाहर एन अंदर, फिर एक कम किया, बाहर एन अंदर एन, इस तरीके से एक एक कम करते गए और चलता गया ये प्रोसेस। तो ग्यारह बटा दो में से एक कम करिए नौ बटा दो, फिर नौ बटा दो में से एक कम करिए सात बटा दो, फिर सात बटा दो में से एक कम करिए पाँच बटा दो, फिर पाँच बटा दो में से एक कम करिए तीन बटा दो, फिर तीन बटा दो में से एक कम करिए एक बटा दो, और लास्ट में आपके पास बचेगा रूट पाई। अब आप कहेंगे सर लास्ट में रूट पाई कैसे बचा? यहाँ बेटा रूट पाई कैसे बचा था कि लास्ट में गामा एक बटा दो अंदर रहता है, क्योंकि जब लास्ट में आप एक बटा दो बाहर लिखते हैं तो एक बटा दो बाहर होता है, एक बटा दो अंदर होता है, तो अंदर वाला एक बटा दो गामा एक बटा दो रूट पाई बन जाता है, इस वजह से लास्ट में रूट पाई आता है। चलिए बहुत बहुत बधाई हो आपको, अब आप सीख चुके हैं कि कैसे आप पूर्णांकों को खोल सकते हैं इससे, और कैसे आप पूर्णांकों को कैसे खोल सकते हैं और अर्धकों को कैसे खोल सकते हैं। अब आपके सर बाकी सब चीज़ें, बाकी चीज़ें बेटा अभी हमारे काम की चीज़ें हैं नहीं, कर तो सब कुछ ही सकते हैं क्योंकि मैथ्स है, और जो नहीं कर सकते वो ढूंढा जा सकता है। तो फिलहाल तक हम अपने आप को सीमित करते हैं कि अभी तक हमने जो सीखा, जो हमने सीखा उसको लिस्ट कर लेते हैं। हमने सीखा कि पूर्णांकों को कैसे खोलते हैं। सबसे पहले हमने सीखा कि पूर्णांकों को कैसे खोलते हैं, ठीक है, और वो भी धनात्मक पूर्णांक। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, अभी माइनस वाले नहीं सीखे। धनात्मक पूर्णांक को कैसे खोलते हैं, तो हमने देखा कि फैक्टोरियल अगर पूर्णांक हो, जैसे फैक्टोरियल गामा सात हो, तो गामा सात को कैसे सॉल्व करते हैं, फैक्टोरियल छः करके। गामा सात बराबर फैक्टोरियल छः, और फैक्टोरियल छः यानी छः पाँच चार तीन दो एक, इस तरीके से धनात्मक पूर्णांक खुल जाते हैं। अर्धक कैसे खुलते हैं, धनात्मक अर्धक, पॉजिटिव हाफ, अर्धक मतलब हाफ, गामा नौ बटा दो कैसे खुलता है, एक एक कदम पीछे जाके सात बटा दो, पाँच बटा दो, तीन बटा दो, एक बटा दो, रूट पाई। ये हमने दो सीखा। बेटा जितना सीखा उतने पे रहिए, मैं आपको बता देता हूँ क्या नहीं सीखा, क्या नहीं सीखा, क्योंकि ये जानना भी ज़रूरी है, और धीरे धीरे सब चीज़ें सीखते जाएंगे, क्योंकि कई बार होता है कि उसके लिए जो मैच्योरिटी चाहिए वो अभी हमारे पास नहीं आई है, तो धीरे धीरे मैच्योरिटी आती जाएगी, हम और बातें भी सीखते जाएंगे। पहले हम बीटा भी नहीं जानते थे, बीटा जानने लगे, गामा भी नहीं जानते थे, गामा जानने लगे, कुछ और विशेषताएं जानते नहीं थे वो भी जानने लगे। तो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप चीज़ें आती चली जाती है। अभी हमने क्या नहीं सीखा, अभी हमने नहीं सीखा कि भाई हमें गामा माइनस एक का मान निकालना हो तो क्या निकल सकता है, हाँ या ना, और हाँ तो कितना, माइनस दो का मान, गामा माइनस तीन का मान क्या होता है, यानी ऋणात्मक पूर्णांक पर क्या होगा, ऋणात्मक पूर्णांक पर क्या होगा, ठीक है। उसके बाद में कि सर ये अर्धक वर्धक तो ठीक है, अर्धक के बाद में अगर चौथाई हो तो, जैसे एक बटा चार हो, तीन बटा चार हो, तो इनका क्या होगा। और आपने ये बताया कि गामा एक बटा दो का मान रूट पाई होता है। गामा, देखिए क्वेश्चन बनने चाहिए, और मैथ्स तो क्वेश्चनों का ही नाम है, सवालों का ही तो नाम है। तो गामा माइनस एक बटा दो का मान क्या होगा? अगर गामा प्लस एक बटा दो का मान रूट पाई होता है तो गामा माइनस एक बटा दो का मान क्या होगा? तो ये अभी अभी सीखना बाकी है। एक एक करके मैं सबके जवाब दूंगा, कुछ भी नहीं छुपाऊंगा, हर बार डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा। डिटेल में तो नहीं बताऊंगा सॉरी यहाँ पे, क्योंकि डिटेल के लिए फिर डिटेल लेक्चर में जाना पड़ेगा, क्योंकि वो सारी बातें मैं अगर यहाँ बताता हूँ तो लेक्चर का साइज़ बढ़ जाएगा और हो जाएगा सात आठ घंटों का, जो कि मैं नहीं करना चाहता, क्योंकि बूस्टर लेक्चर ही लगभग लगभग काफ़ी लंबा हो जाता है, जबकि डिटेल में तो हम गए नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे अपने आप को रोकना तो पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो एक एक चीज़ों पे जवाब देने की कोशिश करता हूँ। पहले ऋणात्मक पूर्णांक पे देखिए, छोटे छोटे क्वेश्चन यहाँ पे जो बता रहा हूँ इन पे क्वेश्चन बन सकते हैं, बन सकते हैं, इवन बने भी हैं। ऋणात्मक पूर्णांक पर गामा की क्या हालत होती है? एक्चुअली हालत नहीं होती, दुर्दशा होती है। गामा जो है इन माइनस पूर्णांकों के ऊपर काम ही नहीं करता, या यूं कहिए ये वो बिंदु है जहां पर गामा फलन अपरिभाषित होता है। तो क्वेश्चन ऐसे नहीं बनेगा कि गामा माइनस एक बटा दो का मान क्या है, ये पूछेगा कि गामा किन बिंदुओं पर अपरिभाषित है, गामा फलन किन बिंदुओं पर अपरिभाषित है, तो बोलेगा ऋणात्मक पूर्णांकों पर, यानी गामा बाकी हर बिंदु पर मान देता है सिवाय ऋणात्मक पूर्णांकों पर, शून्य सहित ऋणात्मक पूर्णांकों पर। अगर वो आप छोड़ दें तो फिर गामा का मान हमेशा आता है। गामा फलन, गामा फलन ऋणात्मक पूर्णांकों पर अपरिभाषित है, पूर्णांक पर अपरिभाषित है, अनडिफाइंड है, मतलब इसका मान इस पे नहीं आता है, ठीक है ना। तो आपको एन में आप कुछ भी लीजिए, एन में आप कुछ भी लीजिए सिवाय ऋणात्मक पूर्णांक मत लीजिएगा, जेड माइनस और जीरो भी मत लीजिएगा, ये मत लीजिएगा, वरना गामा का मान हमेशा आता है, गामा का मान आता है। यानी गामा के लिए अगर पूछे कि प्रांत क्या होता है, क्या कि प्रांत का मतलब होता है कि कौन कौन से मान आप गामा में रख सकते हैं, प्रांत यानी डोमेन, डोमेन शब्द का मतलब होता है कि आप गामा में क्या क्या रख सकते हैं, यानी गामा का मान किन किन पर अलाउड है या निकल के आता है, तो वो है पूरे रियल नंबर पे सिवाय सिवाय इनको छोड़कर, किनको, zero, minus one, minus two, minus three, इनको छोड़ दीजिए, बाकी आप कुछ भी रखिए, कुछ भी। माइनस का एक बटा दो, हाँ जी अलाउड है, हाँ माइनस एक अलाउड नहीं है, माइनस दो अलाउड नहीं है, माइनस तीन अलाउड नहीं है, माइनस का एक बटा दो मैंने मना नहीं किया है, तो वो बाकी सब अलाउड है, बाकी सब पे मान आते हैं सिवाय। क्या समझ में आ गया कि रियल नंबरों में से आपको जीरो पूर्णांक zero minus one minus two minus three ये छोड़ देने हैं, बाकी बचे हुए हर बिंदु पे आपका मान गामा फलन देता है। कितना देता है वो तो डिपेंड करता है, लेकिन देता है, इन पे नहीं देता है। ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए बेटा, बेटा गलती मत करिएगा, प्लीज गलती मत करिएगा बच्चों, गलती मत करिएगा, बहुत महंगी पड़ती है गलती। 2015 वालों ने गलती की, 2018 में दोबारा आना पड़ा। 2018 में गलती जिन्होंने की, 2022 आ गया, और 2022 में गलती करोगे 2025-26 आते देर नहीं लगेगी। सोच लीजिए, तीन तीन चार चार साल कम नहीं है। एक एक गलती की सज़ा भुगतनी पड़ती है बेटा, एक एक गलती की सज़ा। इसलिए प्लीज़ ध्यान रखिए, दो बार पूछिए, चार बार पूछिए, गलती ना तो खुद करिए, ना गलत पढ़िए, ना गलत पढ़ाने वालों से दूर रहिए। बहुत नुकसान पड़ता है गलत, ठीक है ना। कंफर्म करिए हर तरीके से। मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैं क्या कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ भैया ये है आपकी वो लाइन जिसे रियल लाइन कहते हैं। इस पूरी लाइन पर हर बिंदु अवेलेबल है सिवाय इन लाल डॉट के, जो मैंने लाल डॉट बनाए हैं। लाल डॉट का मतलब ये है कि खतरा, ये खतरा, ये जो लाल डॉट है ये खतरा है, इन पे गामा का मान नहीं आएगा, इन पर गामा का मान नहीं आएगा। इन लाल डॉट के अलावा जो बच गया, लाल डॉट और भी है बेटा, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, सारे तो बनाने मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, सब पे है, ठीक है, इन पे गामा का मान नहीं है। अब आप यहाँ पे एक छोटा सा प्यारा सा क्वेश्चन पूछ सकते हैं सर कि चलिए माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार पे तो नहीं है सर, सर माइनस एक बटा दो वो कैसे निकालेंगे? अरे वाह बेटा, बहुत अच्छी बात पूछी आपने कि माइनस एक बटा दो गामा का मान कितना होगा। प्लस एक बटा दो का तो आपको पता है, निकाला है अभी आपने ऊपर, ये देखिए मैंने बताया था। लेकिन गामा माइनस एक बटा दो का मान कैसे आएगा? आएगा बेटा, आएगा, सब आएगा। उसके लिए एक बहुत ही प्यारा फॉर्मूला है हमारे पास और कमाल का फॉर्मूला है। वैसे तो डेरिवेशन करते हैं तो बहुत ही मज़ा आता है, लेकिन क्या करें, हम बूस्टर कर रहे हैं तो हमें मोटा मोटी फॉर्मूलों पे ही बात करनी है। ये लीजिए, ये है फॉर्मूला पाई बटा साइन एन पाई। कई कंफ्यूज करने के लिए, बेवकूफ़ बनाने के लिए कंपटीशन वाले कोसेक को ऊपर लिख लेते हैं, एक बटा कोसेक एन पाई, ताकि बच्चा फंस जाए, और बच्चा फंस भी जाता है कई बार। हमें बहुत है, बहुत आप सत्तर परसेंट लोगों को तो खाली क्वेश्चन के साइन, साइन एक बटा साइन लिखा हुआ उसको कोसेक लिख दीजिए, सत्तर अस्सी परसेंट बच्चे ऐसे ही कंफ्यूज हो जाएंगे। इतनी ही होता है, दो की जगह तीन लिख दीजिए, वो ऐसे ही कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि सत्तर परसेंट एकदम जमा के आते हैं, एकदम मतलब है ना, जैसे ताश के पत्तों की आपने देखा, ताश के पत्तों का एक महल बनता है, है ना, एकदम जमा हुआ सा होता है, थोड़ी सी हवा चली या थोड़ी सी फूंक मारी या एक पत्ते को टच किया, पूरा धुम। तो कई बच्चों को तो एकदम जमावड़ा होता है, एकदम सारी चीजें एकदम फिट करके आते हैं, थोड़ा सा भी उन्नीस बीस हुआ, धुम, सब ढह गया, पूरा के पूरी इमारत ढह गई, पूरा किला ढह गया।
तो और जानते, कंपटीशन वाले जानते, सब उम्र बीत गई उनको, पढ़ते और पढ़ाते और पेपर बनाते इन्हीं में उनकी उम्र निकली है, तो उनको नहीं पता क्या, और वो बड़ा इस्तेमाल करते हैं इसका। चलिए हम बात करते हैं माइनस एक बटा दो की। तो आपको जिसका मान निकालना हो वो मान आप यहाँ रख दीजिए। सपोज कीजिए माइनस एक बटा दो, तो यहाँ पे आप माइनस एक बटा दो, बहुत प्यारा फॉर्मूला है देखिए बेटा, डेरिवेशन पे तो हम नहीं जा सकते, क्या करें मजबूरी है। पाई बटे साइन एन का मान माइनस एक बटा दो तो माइनस पाई बाई टू हो गया, हो गया, ठीक है। माइनस एक बटा दो, ये हो गया तीन बटा दो, तीन बटा दो का हो जाता है एक बटा दो। याद कीजिए गामा तीन बटा दो में क्या करना है, एक कदम पीछे जाना होता है, एक बटा दो रूट पाई बराबर पाई और साइन माइनस एक बटा दो का मान माइनस एक, माइनस बाहर आ जाएगा, साइन नब्बे का मान एक, इनको यहाँ ले आइए, आधा रूट कट जाएगा, आधा रूट बच जाएगा, बचने दीजिए, हमें क्या दिक्कत है। माइनस एक बटा दो, दो ऊपर चला जाएगा, माइनस दो रूट, ये आपका आंसर आ गया। ये है गामा माइनस एक बटा दो का मान। क्लियर हुआ बेटा, आई बात समझ में आपको? ये रहा, देखिए फर्क है दोनों में, दोनों में फर्क है। गामा एक बटा दो का मान होता है रूट पाई और गामा माइनस एक बटा दो का मान होता है माइनस दो रूट पाई, फर्क है ना दोनों में, ध्यान रखना। ये फॉर्मूला आपका काम करेगा जब भी आपको माइनस का मान चाहिए, जब भी आपको माइनस का मान चाहिए, ये आपका मार्गदर्शक बनेगा ऋणात्मक मानों के लिए। क्या ऋणात्मक? अब कई ओवर स्मार्ट बच्चे होते हैं, ओवर स्मार्ट, स्मार्ट से भी थोड़े और ऊपर होते हैं ओवर स्मार्ट, वो कहेंगे सर एन का मान देखिए माइनस एक के लिए तो ये काम करेगा ही नहीं, एन का मान अगर माइनस एक रखूं तो ये साइन माइनस पाई हो जाएगा, साइन पाई का मान जीरो हो जाएगा, तो ये बट्टे जीरो आ गया। तो बेटा मैंने पहले ही कहा था माइनस के लिए गामा होता ही नहीं है, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन के लिए गामा होता ही नहीं तो आएगा कहाँ से? जब होता ही नहीं है तो आएगा कहाँ से? समझ रहे हैं बातों को, होता ही नहीं है तो आएंगे कहाँ से? आप कहोगे छह, छह टांगों वाला घोड़ा, तो छह टांगों वाला घोड़ा होता ही नहीं है तो आएगा कहाँ से? ठीक है ना, तो फालतू की बात ना करें, कायदे की बात रहे, फायदे में रहेंगे। समझ गए बात यहाँ पे? ठीक है, फालतू की चीज ना मांगे, जो हो वही मांगे। क्लियर हुआ यहाँ तक? आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। गामा का मानक सूत्र बहुत जरूरी सूत्र है, मानक सूत्र इसे स्टैंडर्ड फॉर्मूला भी कहा जाता है। स्टैंडर्ड फॉर्मूला बड़ा फेमस है बंदा, क्यों फेमस है वो भी बता देता हूँ। स्टैंडर्ड फॉर्मूला समझाता हूँ। देखिए अभी आपने जो पढ़ा वो था कि जीरो से इनफाइनाइट तक इंटीग्रेशन हो, e की पावर माइनस एक्स हो, x की पावर एन माइनस वन हो और डी एक्स हो, ठीक है। तो इसका मान है गामा एन होता है। अब यहाँ पे बड़ी प्रॉब्लम है एक, एक क्या प्रॉब्लम है कि सर बाकी सब सही है, इसका मतलब एग्जैक्टली ऐसा होगा तो ही ये काम करेगा, वरना काम नहीं करेगा। एग्जैक्टली का क्या मतलब है सर? अगर बाय the way ए की पावर माइनस टू एक्स हो गया तो, माइनस थ्री एक्स हो गया तो, माइनस फोर एक्स हो गया तो, माइनस एक्स बाई टू हो गया तो, तो जवाब है भैया तब ये काम नहीं करेगा। बस यही छोटी सी प्रॉब्लम जो है उसी के लिए मानक सूत्र बनाया गया। मानक सूत्र ने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया कि भैया हो सकता है बच्चा है, थोड़ा सा एक्स के साथ थोड़ा बहुत चलना चाहिए ना, है ना, और हमारे देश में तो जुगाड़ चलता ही है, तो थोड़ा सा जुगाड़ अगर हम करें, मान लो ये जीरो से इन्फाइनाइट है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इससे, ठीक है। बस भैया एक्स के साथ अगर कोई संख्या आ जाए, सपोज कीजिए दुआ तिया चौका पंजा आ गया, एक बटा दो आ गया, कुछ भी आ गया, तो, तो हमारे इस गामा फॉर्मूले का क्या होगा? क्या बंटाधार होगा? नहीं सर, बंटाधार नहीं होगा, आपका काम कर जाएगा, चिंता मत करिए। गामा एन बटे ए की पावर एन हो जाएगा, लेकिन शर्त है बेटा ए का मान माइनस में नहीं होना चाहिए, ए ग्रेटर देन जीरो ही होना चाहिए। हाँ एक दो तीन चार, एक बटा दो, एक बटा तीन, पाँच बटा सात, कुछ भी रखिए, कोई दिक्कत नहीं। तो इसे मानक सूत्र कहते हैं, बड़ा फेमस सूत्र है ये, ठीक है ना, क्योंकि कई बार वो कम काम करता है, ये ज्यादा काम करता है, क्योंकि ये तो तब भी काम करता है जब ए एक है, और ये तब भी काम करता है जब ए एक ना हो, तो इसलिए काम का सूत्र है, याद रखिएगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे सबसे प्यारा, सबसे प्यारा और कमाल का सीधे क्वेश्चन आते हैं, सीधे क्वेश्चन पूछे गए हैं इसके ऊपर, बीटा गामा संबंध, बीटा गामा संबंध। अगर आपको बीटा का मान पता है तो क्या गामा निकाल सकते हैं, या गामा का पता है तो क्या बीटा निकाल सकते हैं, या इनमें कुछ है क्या, कोई इंटरकनेक्शन है क्या, कोई केमिस्ट्री है क्या दोनों बीटा और गामा में? आयलर ने जब दो समाकलन दिए तो आयलर कोई बेवकूफ तो नहीं थे, जीनियस थे, तो कहीं ना कहीं इनके बीच में कनेक्शन तो जरूर स्टेब्लिश किया होगा। तो बिल्कुल साहब, बीटा और गामा के बीच में कनेक्शन स्टेब्लिश किया गया है, और वो ये है कि अगर बीटा में आपके पास एम एन है तो ये बराबर होता है gamma M gamma N gamma M plus N. और एक सच्ची बात बताऊं और दिल की बात बताता हूं, एक है, इस फॉर्मूले ने बीटा फलन का असर को खत्म ही कर दिया, क्योंकि बीटा फलन कौन निकाले जब बीटा से गामा निकल सकता है, और गामा फैक्टोरियल में चेंज हो जाता है या और तरीकों में चेंज हो जाता है, तो सबको लगा, इसीलिए बीटा फलन जो है आप देखेंगे बहुत कम यूज होता है, और गामा फलन ने ज्यादा पॉपुलैरिटी ले ली। क्यों? क्योंकि बीटा फलन का काम तो गामा फलन कर सकता है और करता ही है। चलिए समझाता हूँ, नहीं समझ आई, आइए समझाते हैं, आ जाइए समझाते हैं कि भाई अगर आपको बीटा टू थ्री का मान निकालना है, एग्जाम्पल ले लीजिए, तो आपको उस बीटा वाले फॉर्मूले पे जाने की कोई जरूरत नहीं है, नहीं जाना बेटा आपको। क्या करना है, आपको यहाँ आना है, गामा एन गामा दो, गामा एन यानी गामा तीन बटा गामा एम प्लस एन कितना हुआ पाँच हो गया। गामा टू एक कदम पीछे से स्टार्ट कीजिए, गामा टू फैक्टोरियल में बदलिए, factorial one, factorial two, factorial four, फैक्टोरियल एक एक होता है, फैक्टोरियल दो दो होता है, फैक्टोरियल चार चौबीस होता है। कट कुटा के कितना आ गया, एक बटा बारह आ गया। ये लीजिए, बात खत्म, खत्म एकदम, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर हुआ नहीं हुआ? हाँ जी सर क्लियर हो गया, बस यही मैंने कहा था क्लियर हो जाएगा, हो गया। ये होता है बीटा को गामा की सहायता से सॉल्व कर लेना, और आप कर लेते हैं। ये जो फॉर्मूला है, सुनिए ध्यान से क्या कह रहा हूँ, ये जो फॉर्मूला डायरेक्ट पूछा गया, डायरेक्ट पूछा गया है कि बीटा फलन निम्न में से बराबर है। अभी आपको दिखा दूंगा पुराने सालों के पेपर में, और यहाँ नहीं है भैया, फेमस है बंदा, बंदा बहुत फेमस है। यूपी में देखिए, यूपी में आया हुआ है, हरियाणा में आया हुआ है, पंजाब फतेह करके आया है, राजस्थान में कई बार फतेह कर चुका है, कभी फर्स्ट ग्रेड में कभी सेकंड ग्रेड में। सीधा फॉर्मूला पूछा गया कि बीटा एम एन किसके बराबर है। अब आपको लगेगा सर बहुत ईजी है, बेटा ईजी नहीं है, किसी को बीटा फलन का नाम तक नहीं पता, उनके लिए कहाँ से ईजी होगा। सत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको नहीं पता, इसलिए घबराइए मत, सोचिए कि आसान आसान आपके लिए, क्योंकि आप किताब खोल के बैठे हुए हैं, पढ़ रहे हैं, इसलिए आपको आसान लग रहा है। बाकी सत्तर परसेंट के लिए बीटा ऊपर से गया हुआ है, या ऐसे नाम का कोई व्यक्ति है, अगर आप पूछेंगे कि बीटा को जानते हो तो क्या हाँ हाँ हमारे गांव में तो नहीं है, ठीक है ना। तो इसलिए ईजी जो है वो पढ़ने वालों के लिए होता है, ना पढ़ने वालों के लिए अधिकतर आबादी नहीं पढ़ती है, इसलिए उनके लिए टफ है। क्लियर हुआ यहाँ तक? बीटा गामा संबंध क्लियर हुआ? फॉर्मूला पकड़ लीजिए, थोड़े से यूज मान रखना सीख लीजिए, आप अस्सी परसेंट सत्तर परसेंट लोगों से ऊपर पहुंच जाएंगे। चले भैया, एक और है जिसका नाम है गामा सूत्र, बहुत फेमस सूत्र है गामा सूत्र। और समाकलन जब आप क्षेत्रकलन चापकलन पढ़ते हैं तो ये फॉर्मूला बहुत काम आता है, बहुत कारगर फॉर्मूला है भाई। कारगर ये है कि जीरो से लेकर पाई बाई टू का अगर कोई इंटीग्रेशन हो नब्बे तक का, और उसमें साइन और कॉस दो इन्वॉल्व हो, तो अब आपको समाकलन करने की जरूरत नहीं है, बल्कि चमत्कारी फॉर्मूला है गामा का, वो यूज करना है और आपका आंसर आपको हाथों हाथ मिल जाएगा। Gamma m plus n, gamma n plus one बटा two, gamma m plus n plus two बटा टू, ये फॉर्मूला है। इससे सीधा आपको आंसर मिल जाएगा। अगर आपको लगता है कि ये फॉर्मूला की जरूरत ही नहीं है सर, हम तो इंटेलिजेंट है, सीधा समाकलन करके कर सकते हैं, तो एक क्वेश्चन मैं भी कर लिखने वाला हूँ, उसको आप डायरेक्ट करके देखिएगा, फिर हम मिलते हैं कि भाई डायरेक्ट किया तो आपका अनुभव क्या रहा और मैंने सूत्र से किया तो मेरा अनुभव क्या रहा। मेरा अनुभव तो मैं आपको दिखाई देता हूँ। जीरो से लेकर pi by two sine square x cos की पावर चार एक्स डी एक्स, ठीक है। रिपीट कर रहा हूँ, आप, आप चाहें तो डायरेक्ट फॉर्मूले से कर सकते हैं, जैसे आप समाकलन करते हैं ट्वेल्थ क्लास में, जैसे आप समाकलन करते थे उस तरीके से आप कीजिए, बिल्कुल आप फ्री हैं, करके देखिए। और मैं आपको सूत्र द्वारा करके दिखाता हूँ, वो भी आप देखिए, फिर आप टाइम को कंपेयर कीजिएगा, आपको खुद एहसास होगा कि क्या फ़र्क है दोनों में, क्योंकि बताने से फ़र्क समझ में नहीं आता, फ़र्क करके ही पता चलता है। दो चार छः, छः दो आठ, आठ बटा दो, गामा तीन बटा दो को जब आप खोलेंगे तो एक बटा दो आएगा, रूट पाई आएगा।
पाँच बटा दो को जब खोलेंगे तो तीन बटा दो आएगा, एक बटा दो आएगा, रूट पाई आएगा। अर्धकों को खोलना मैं आपको ऑलरेडी सिखा चुका हूँ। गामा चार है जो कि फैक्टोरियल तीन होगा और तीन जो है वो दो, तीन दो एक होगा। कुछ कट सकता है तो काट लीजिए, अच्छी बात है। नहीं कट रहा है तो गुणा कर लीजिए। ये क्या पाई बटा बत्तीस हो गया क्या? दो दो चार, दो छः, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, पाई बटा बत्तीस, ये आपका आंसर आया। कुछ सेकंडों में आ गया, मात्र दस सेकंड हाईएस्ट लगे होंगे इसको सॉल्व करने में। और अगर आप ये चीज़ें ना लिखते तो शायद पाँच सेकंड में ही सॉल्व हो जाता, बिना लिखे अगर करते तो। तो यह है गामा सूत्र, कमाल का सूत्र है, यूज़ करना सीखिए, मान रखना सीखिए, बहुत फायदा करेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आ गए है फेमस लीजेंडरी द्विगुणक। चलिए अगली बात है लीजेंडरी द्विगुणक। माफ़ी चाहता हूँ बीच में थोड़ा सा माइक्रोफोन की प्रॉब्लम आ गई थी तो वीडियो है वो रिकॉर्ड नहीं हो, आओ जो वॉल्यूम है वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया। लिखा तो गया, समझाया भी गया, लेकिन रिकॉर्ड ना होने की वजह से मैं दोबारा से समझा रहा हूँ, लिखा हुआ है। आइए सबसे पहले है कि लीजेंडरी द्विगुणक क्या होता है। लीजेंडरी द्विगुणक इस फॉर्मूले को गामा का ही जुड़ा हुआ एक फॉर्मूला है जिसे लीजेंडरी द्विगुणक कहा जाता है। Gamma m, gamma m plus one by two pi two to the power two m minus one gamma two m. अधिकतर जैसे मैंने कहा कि कई बार फॉर्मूले पूछना ही अपने आप में पर्याप्त होता है, क्योंकि फॉर्मूले ही इतने होते हैं, क्योंकि आप जब भी कोई कंपटीशन देते हैं खूब सारे फॉर्मूले होते हैं। आप फॉर्मूले पूछेंगे, अधिकतर बच्चे फॉर्मूले माइनस प्लस की गलती करके आ जाएंगे। जैसे इसी को ले लीजिए, टू एम माइनस वन है, पेपर में याद रख पाना कि टू की power two m minus one था, यही एक बड़ा हेडेक होता है। किसी को टू एम प्लस वन याद रहेगा, किसी को एम प्लस वन याद रहेगा, किसी को एम माइनस वन याद रहेगा, किसी का ये दो गायब तो किसी का वो दो गायब, किसी का माइनस प्लस हो जाएगा। तो ये छोटी छोटी गलतियां स्वाभाविक है। तो जैसे फॉर्मूला पूछना भी अपने आप में अच्छा क्वेश्चन माना जाता है। एक फॉर्मूला अगर थोड़ा सा लेंथी फॉर्मूला है वो आप पूछ लीजिए, थोड़ा सा टेढ़ी है, थोड़ा सा ट्रिकी है, वो फॉर्मूला आप पेपर में पूछ लीजिए, बच्चे अधिकतर परेशान हो जाएंगे उतने से, और ज़्यादातर चांसेस है उसमें कई लोग माइनस मार्किंग भी करवा के आएंगे। तो ये फॉर्मूला जो है अभी इसको यूज़ भी देखेंगे, इस पर क्वेश्चन भी करेंगे, आए हुए हैं इस पर क्वेश्चन, वो भी देखेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है कि जैसे मैंने पहले बताया कि कंपटीशन का लेवल पे फ़र्क पड़ता है। अगर आप सेकंड ग्रेड के लेवल पे आ रहे हैं तो ये क्वेश्चन अपने आप में पर्याप्त है, फॉर्मूला पर्याप्त है अपने आप में। फर्स्ट ग्रेड में आते हैं तो थोड़ा सा वो मान वान रखवा के कुछ एक कदम आगे पूछता है आपसे, सीधा फॉर्मूला नहीं पूछता बल्कि कुछ मान दे के आपसे पूछेगा बताइए ये कितना होगा, तो आप वो मान दे के वो निकालना होता है। क्लियर हुआ? नहीं हुआ? चलिए समझाता हूँ। ये लीजिए, ये क्वेश्चन पूछ लिया कि बताइए गामा एक बटा तीन इंटू गामा पाँच बटा छः का मान क्या होगा। अब यहाँ कुछ भी हिंट नहीं है कि कौन सा फॉर्मूला लगेगा, ये क्वेश्चन बन जाता है फर्स्ट ग्रेड के लेवल का। रिपीट कर रहा हूँ बेटा, लेवल पे फर्क पड़ता है। अब आप सोचेंगे कि सेकंड ग्रेड में वो आएगा जो फर्स्ट ग्रेड में, ऐसा नहीं हो सकता। लेवल है, कंपटीशन का लेवल है। आज क्या ट्वेल्थ क्लास के जो आप सेकंड जो सीनियर सेकेंडरी का एग्जाम देते हैं, क्या उसमें आईआईटी मैन वाले क्वेश्चन आते हैं? नहीं आते। क्यों नहीं आते? वो भी तो ट्वेल्थ के हैं।
आईआईटी मेन के क्वेश्चन है, वो भी तो ट्वेल्थ के हैं, वो क्यों नहीं आते वहाँ पे? तो आप कहेंगे सर ऐसा होगा तो ट्वेल्थ वाले बच्चे पास कैसे होंगे? समझ में आ रहा है बात? ट्वेल्थ वाले बच्चे पास कैसे होंगे? चलिए आगे बढ़ते हैं। आईआईटी जेई मेंस के अंदर आईआईटी एडवांस वाले क्वेश्चन आते हैं क्या? तो अगर ना ना सर उसमें भी नहीं आते। उसमें क्यों नहीं आते फिर? वो भी तो आईआईटी तो आईआईटी है, जेई मेन के और एडवांस के अलग अलग क्यों है? सर मेंस में बहुत सारे जनों को सिलेक्ट करना होता है, इसलिए पेपर थोड़ा सा ईजी बनाते हैं ताकि ज्यादा बच्चे सिलेक्ट हो सके। अच्छा अच्छा ठीक है। तो आईआईटी एडवांस में, आईआईटी एडवांस में टफ क्यों बनाते हैं? क्योंकि सर वहां पे थोड़े से बच्चे सेलेक्ट करने होते हैं। बस यही पॉइंट है, जितने कम बच्चे सेलेक्ट करने हैं उतना पेपर का लेवल सेट होता है। जितने कम बच्चे सेलेक्ट करने हैं उतना पेपर का लेवल टफ होता है। क्लियर होगी बात? बस यही है। यही फर्स्ट ग्रेड में, मतलब कॉलेज लेक्चर में ये थोड़ा सा डिफरेंस और बढ़ जाएगा, क्योंकि वहां आपको फर्स्ट ग्रेड में जितनी सीटें होंगी कॉलेज लेक्चर में और भी कम होंगी, तो वहां पे आपको और ज्यादा टफ पेपर बनाना पड़ेगा। बात समझ रहे हैं? बस यही फर्क है। तो अब यहाँ पे कोई हिंट नहीं है, कोई हिंट नहीं है। तो इसमें क्या हुआ है कि m का मान एक बटा तीन रखा गया। अगर आप इस फॉर्मूले में जाएं और m का मान एक बटा तीन रखें, अब आपको पहले ये पता होना चाहिए कि लीजेंड्रे द्विगुणक लगा है, ये पहले से पता होना चाहिए। और ये कैसे पता चलेगा? प्रैक्टिस करने से। एक बटा तीन रखने पर यहाँ लघुत्तम आएगा छः, ये हो जाएगा पाँच बटा छः, ये आ जाएगा पाई बटे दो की पावर एक बटा तीन, दो बटा तीन, माइनस एक बटा तीन, दो की पावर माइनस एक बटा तीन, गामा दो बटा तीन। ये पलट के ऊपर चला जाएगा, पाई दो की पावर एक बटा तीन गामा, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं, बस समझ में आ गई बात, कोई इश्यू नहीं है। इस तरीके से थोड़ा सा एडवांस लेवल ले लेता है। कॉलेज लेक्चर में थोड़ा सा ये लेवल आपको ज़्यादा मिलेगा। आइए आगे बढ़ते हैं। कुछ समाकलन के बहुत कमाल के फॉर्मूले, कमाल के फॉर्मूले मैं इसलिए कह रहा हूँ, इन फॉर्मूलों को जो भी समाकलन के सूत्र लिखने वाला हूँ, इनको आप जो ट्वेल्थ क्लास में आप पढ़ते हैं उसके आधार पे इनको नहीं बना सकते। रिपीट कर रहा हूँ, ट्वेल्थ क्लास में आपने जो भी समाकलन पढ़ा है उसके आधार पे आप इनको नहीं बना सकते। इनको बनाने के लिए आपको एडवांस लेवल यानी कॉम्प्लेक्स जो है, सम्मिश्र विश्लेषण जो है उसका इस्तेमाल करना पड़ता है, कॉम्प्लेक्स नंबर का इस्तेमाल करना पड़ता है। अब देख सकते हैं आप, अगर आपको अजीब लगे तो एक काम करिए, आप खुद अपने स्तर पे ट्राई करके देख लीजिए अगर बनता है तो। ठीक है, मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ। जीरो टू इनफाइनाइट ई की पावर, देखिए बहुत कुछ मिक्स है इसमें, ई की पावर है, एक्स है, साइन है, दो ही हमें पता है समाकलन में, तो दो ही जानलेवा है, ये तो तीन तीन है, लेकिन अच्छी बात है समाकलन होता है। गामा एन ए की A square plus B square की power n by two, sine n theta, अगर यहाँ कॉस है तो यहाँ कॉस एन थीटा आ जाएगा। थीटा जो है, जो थीटा है वो टेन इनवर्स बी बटा ए का मान है। ये डायरेक्ट फॉर्मूला है। ठीक है, इस फॉर्मूले के आप स्पेशल फॉर्म बना सकते हैं, एक स्पेशल रूप बना सकते हैं। अगर आप ए का मान जीरो ले लें ए का मान जीरो ले लें तो ये खत्म हो जाएगा और ये हो जाएगा एक्स की power n minus one sine b x d x बराबर गामा एन, ए खत्म हो गया तो दो से दो कट गया, बी की पावर एन आ गया साइन, और यहाँ ए का मान जीरो होते ही भाग लग के अनंत आ गया, टेन इनवर्स अनंत यानी पाई बाई टू। तो ये छोटा रूप इसका बन जाता है। मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इस पे क्वेश्चन बना हुआ है, पहले पूछा गया है, आगे भी पूछा जा सकता है, इसलिए फॉर्मूले को भी याद रखिए, इसको यूज कैसे करते हैं उसका क्वेश्चन आएगा मैं आपको बताऊंगा। अगर आप डिटेल वीडियो देखें बीटा गामा के, तो जो नवकार पब्लिकेशन की बुक है उसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए हैं और सीधे के सीधे जो आरपीएससी अधिकतर वहां से डायरेक्ट पिक करती है क्वेश्चन को, तो वो आप प्रैक्टिस करिए तो आपका अच्छा हो जाएगा बीटा गामा वाला। चलिए स्टैंडर्ड रिजल्ट पे आते हैं। कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट है, कुछ ऐसे रिजल्ट है जिनको आप नॉर्मल टेक्निक से, जैसे नॉर्मल मैंने ट्वेल्थ की बेस बताई है, उन टेक्निक से आप इनका इंटीग्रेशन नहीं कर सकते। इनके लिए आपको एक कमाल की टेक्निक, जो एडवांस टेक्निक है जो बीएससी में आप पढ़ते हैं, उसकी जरूरत पड़ती है, जिसमें से समाकलन जीरो टू अनंत साइन एम एक्स बटा एक्स डी एक्स, जिसका समाकलन पाई बाई टू होता है। यहाँ एम का मान जीरो से बड़ा होना चाहिए। ये जो समाकलन है ये पाई बाई टू के बराबर होता है। अगर आपको लगता है कि आप इसको नॉर्मली समाकलन करके देख सकते हैं तो ट्राई कर लीजिए, नहीं होगा ये नॉर्मली। ये एडवांस लेवल का समाकलन है, थोड़ा एडवांस चीजें मांगेगा, इवन ट्वेल्थ से आगे बढ़ के ही आप इसको कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। एम का मान अगर मैं एक ले लेता हूं तो साइन एक्स बटा एक्स डी एक्स बराबर पाई बाई टू। इसकी खास क्या है इसमें, ऐसा जबरदस्त क्या है, जबरदस्त है इसका डायग्राम। अगर आप इसका डायग्राम देखें तो इसका डायग्राम इस तरीके से एक लहर होती है जो गिरती गिरती नीचे पतन होते हुए चले जाती है, एक उभार आता है फिर खत्म हो जाती है। इस लहर का टोटल सम करें, अगर आप पूरा जोड़ करें इसका, इसके ऊपर नीचे का जो एरिया है इसका जोड़ करें तो इसका जोड़ जो है वो पाई आता है, आधा पाई, पाई बाई टू इस तरफ, पाई बाई टू इस तरफ। इसलिए मैंने लिखा माइनस अनंत से प्लस अनंत, मतलब इधर से लेकर इधर तक पूरा अगर आप चलें टोटल जोड़ निकालें तो समाकलन जोड़ का नाम है, अगर आप पूरा योग निकालें तो उसका जोड़ पाई आता है। जोड़ कितना आता है, पाई आता है। सुंदर है ना ग्राफ, इसीलिए ये पूछा गया, फर्स्ट ग्रेड में पूछा जा चुका है। उम्मीद करते हैं कुछ आने वाले सालों में ये सेकंड ग्रेड तक पहुंच जाएगा। और ये लगभग भारत का भ्रमण कर चुका है। आप यूपी में देखेंगे कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा, पंजाब, हरियाणा, जहां भी फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड के पेपर होते हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो एवरग्रीन है, वो घूमते रहते हैं। कुछ गाने होते हैं ना, जैसे 1970 में भी बजते थे, 2022 में भी बज रहे हैं, और हो सकता है 2040 में भी वैसे ही बजते रहे। तो एवरग्रीन चीज़ें होती है, तो कुछ ये बड़ी कमाल की चीज़ें ये घूमती रहती है। अच्छा, एक चीज़ और, कई बच्चे पूछेंगे सर इतना खास आपको ये और क्या लगा? देखिए इतना खास ये लगा कि आपने सर्कल, अगर मैं आपसे पाई पूछूं कि पाई कौन है, तो अधिकतर बच्चे पाई का नाम लेंगे वृत्त से, कि किसी सर्किल के अंदर जो सर परिधि होती है उसमें व्यास का भाग दे दीजिए, पाई आ जाता है। तो वृत्त से ही जुड़ा हुआ है क्या पाई? जवाब है नहीं सर, वो एक नंबर है, वो वृत्त में भी पाया जाता है और वृत्त के बाहर भी पाया जाता है। तो ये लीजिए, ये पाया गया। ये जो टोटल एरिया है, ये प्लस माइनस करके अगर टोटल जोड़े, ये टोटल एरिया जो है ये पाई के बराबर है। बताइए यहाँ तो कोई वृत्त है ही नहीं, तो ये पाई की एक अलग डेफिनेशन आप दे सकते हैं सर्कल से मुक्त होकर, कि इसमें कोई सर्कल का कोई रोल नहीं है, तो इसलिए अच्छी लगती है। ऐसा ही एक प्यारा इंटीग्रेशन हो रहा है, जीरो टू इनफाइनाइट ई की power minus x square d x बराबर रूट पाई बाई टू।
ये क्वेश्चन है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। माइनस अनंत से प्लस अनंत ई की power minus x square d x. इसमें भी इसका जो ग्राफ है वो एक बेल शेप होता है, इसे बेल शेप कहते हैं, घंटी का शेप कहते हैं। अनंत तक ये घंटी जाती है। इसका पूरा एरिया अगर आप निकालें तो रूट पाई होता है, नॉट पाई, रूट पाई, आधा इस तरफ आधा इस तरफ। तो ये दोनों फेमस इंटीग्रेशन है, आप देखिएगा, मिलेंगे आपको पेपरों में मिलेंगे, ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये। चलिए अब डिस्कशन करते हैं जो पिछले साल के जो क्वेश्चन आए हुए हैं उनको ट्राई करते हैं, देखते हैं कैसे क्वेश्चन जो है वो अब तक पूछे गए हैं। तो इससे आपको और आइडिया हो जाएगा कि जो आपने देखा है, जो आपने समझा है, वो कैसे क्वेश्चनों के साथ कनेक्ट हो पाता है। ठीक है, मैं आपको कोशिश करूंगा कि जो सेकंड ग्रेड में आए हैं वो क्वेश्चन करवाऊँ, फर्स्ट ग्रेड में कुछ आया हुआ है तो वो करवाऊँ, और कॉलेज लेक्चर में कुछ आया हुआ है तो वो करवाऊँ, ताकि आपको थोड़ा सा लेवल का भी अंदाज़ा हो सके। और मुझे जो अभी लगता है बीटा गामा फलन में ज़्यादातर फॉर्मूलों पे फोकस बहुत करिएगा, फॉर्मूले ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि फॉर्मूलों को उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंस दी हुई है। अभी आप इसमें भी देखेंगे फॉर्मूले बहुत पूछे गए हैं। लीजेंडर द्विगुणक का फॉर्मूला आप देखेंगे वो पूछा जाता है, बीटा गामा संबंध पूछा जाता है, ठीक है, जो gamma n gamma one minus n का सामने क्वेश्चन है आपकी, देख लीजिए 2011 की जो भर्ती थी उसमें पूछा गया था, आरपीएससी 2011 की भर्ती है, इसमें gamma n gamma one minus n का मान कितना होता है, फॉर्मूला बताया था मैंने आपको, gamma n gamma one minus n बराबर होता है पाई बटा साइन एन पाई, ठीक है। और इसे कोसेक के रूप में भी लिखते हैं कई, जैसे साइन को ऊपर ले लेंगे तो कोसेक हो जाएगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा d pi cosec n pi. अब मुझे जल्दी हाथों हाथ ये और बता दीजिए कि, कि क्या काम आता है, किस काम आता है ये फॉर्मूला। ये माइनस के मान निकालने के काम आता है, जब गामा में आपको माइनस की वैल्यू निकालनी है तब ये कारगर है। अभी देख लीजिए नीचे क्वेश्चन आया हुआ है, देखिए वेट कर रहा है आपका माइनस वाला, ये रहा और ये रहा, दोनों, ये रहा कि ये रहा एक और, यानी तीन बार क्वेश्चन आया हुआ है, ग्यारह तेरह पंद्रह सोलह तीनों भर्तियों में क्वेश्चन आया हुआ है, वो माइनस में आया हुआ है, और यही वो फॉर्मूला है जो माइनस का मान देता है। पकड़ लीजिए, एक तो ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है, काफी पूछे गए हैं, चांसेस है दोबारा भी पूछा जाए। जैसे माइनस का सात बटा दो निकालना है तो फॉर्मूले में बस ये ले जाके ये मान जो है ये पुट कर दीजिए। जैसे माइनस का सात बटा दो आपने रख दिया, माइनस का सात बटा दो रखेंगे तो माइनस माइनस प्लस ये नौ बटा दो हो जाएगा, बराबर पाई बटा साइन माइनस सात बटा दो पाई, माइनस बाहर आ जाएगा, सात पाई बाई टू हो जाएगा। यहाँ थोड़ा सा यहाँ आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि साइन सात पाई बाई टू है, सात पाई बाई टू जो होता है वो कहाँ होता है, ये हो जाता है आपका नब्बे गुणा सात, जो कि सात सौ छः सौ तीस हो जाता है, छः सौ तीस डिग्री। और छः सौ तीस की बात नहीं है, आप तो ये देखिए कि कितने चक्कर हो गए, तो ये दो चक्कर साइन सात पाई बाई टू को आप लिख सकते हैं three plus pi by two, थोड़ा सा रफ में ले जाके सॉल्व कर लीजिए एक बार। Sine three pi plus pi by two जोड़ लीजिए छः और एक सात पाई बाई टू। साइन तीन पाई प्लस, तीन पाई प्लस किसमें आएगा, तीसरे क्वाड्रेंट में आएगा। टू पाई पे एक चक्कर पूरा हो जाता है, थ्री पाई पे आप, आप माइनस की तरफ आ जाते हैं एक्स एक्स पे, और थ्री पाई प्लस आप थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाते हैं। थर्ड क्वाड्रेंट साइन का नहीं होता, इसलिए माइनस का चिन्ह। ये हो गया कॉस, सॉरी साइन ही रहेगा, और sine pi by two, sine नब्बे का मान एक, तो ये कितना आ गया माइनस का एक। रुकिए, माइनस का एक आ चुका है, एक माइनस और वेट कर रहा है, एक माइनस और वेट कर रहा है, तो माइनस माइनस एक, ये आ गया प्लस पाई, ये आपका आंसर होगा। ठीक है, अब आप कहेंगे ऑप्शन तो कोई नहीं है। ऑप्शन इसलिए नहीं है बेटा कि एक चीज़ आपने रखी हुई है इस तरफ, ये जो नौ बटा दो है ये भी तो आपका इस तरफ है, इसको बटे में ले जाइए, तो गामा माइनस का सात बटा दो आपके पास रह जाएगा और ये उस तरफ बटे में चला जाएगा। और कितना गामा नौ बटा दो कैसे खुलता है, एक कदम पीछे से सात बटा दो इंटू एक कदम और पीछे पाँच बटा दो, एक कदम और पीछे तीन बटा दो, फिर एक कदम पीछे एक बटा दो, और फिर लास्ट में क्या आता है रूट पाई। तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो कितना हो गया सोलह, सोलह आपका ऊपर चला जाएगा, रूट पाई से रूट पाई, एक पाई रूट पाई कट जाएगा, एक बच जाएगा, तो ये गया सोलह रूट पाई नीचे हो जाएगा आपका हिसाब किताब। हो जाएगा सात पंजे पैंतीस, पैंतीस को अगर आप गुणा करें तो ये हो जाता है एक सौ पाँच। ये लीजिए, अब आपको आंसर मिल जाएगा, ये रहा। आई बात समझ। ऐसे आपका माइनस का है, अब की बार इस बार एन का मान माइनस का पाँच बटा दो रखिएगा बेटा, ध्यान रखिएगा, प्लीज ध्यान रखिएगा, यहाँ कोई गलती नहीं आएगी, यहाँ आप रखेंगे आराम से हो जाएगा, लेकिन यहाँ गड़बड़ आएगी। यहाँ पहले माइनस रखेंगे तो साइन में माइनस बाहर आता है, फिर साइन पाँच पाई बाई टू का मान निकालिएगा, वो माइनस एक, माइनस एक आता है या प्लस एक आता है, थोड़ा ध्यान बरतिएगा वरना थोड़ी सी गलती होती ही। और मुझे लगता है कि ऑप्शन में आपको ये दोनों मिल जाएंगे, माइनस वाला भी प्लस वाला भी। देख लीजिए, ये देखिए, ये रहा प्लस वाला और ये माइनस वाला, दोनों आगे। थोड़ी सी माइनस की गलती हुई, सारी मेहनत बर्बाद। माइनस की गलती होते ही सारी मेहनत बर्बाद। इसलिए प्लीज तसल्ली से देख के करिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा। करा कराया अच्छा सवाल, इजी सवाल आपके हाथ से चला जाएगा। सेम प्रोसेस इसके लिए भी रहेगा, माइनस तीन बटा दो के लिए एन का मान माइनस तीन बटा दो रखेंगे, यह आएगा आपका माइनस तीन बटा दो, यहाँ जाएगा एक माइनस माइनस प्लस जो कि पाँच बटा दो हो जाएगा, ये हो गया आपका पाई, माइनस बाहर आ जाएगा, sine three pi by two हो जाएगा, sine three pi by two sine दो सौ सत्तर, pi plus pi by two लिख लीजिए, इसका मान होता है माइनस का एक और माइनस माइनस प्लस एक, ये लीजिए पाई आ गया। गामा पाँच बटा दो को सॉल्व कर लीजिए, वो इधर बट्टे में आ जाएगा, और कितना आएगा फटाफट खुद ही बता दीजिए कितना आएगा। ये आएगा पाई बट्टे गामा पाँच बटा दो जो है तीन बटा दो एक बटा दो रूट पाई, तीन बटा दो एक बटा दो रूट पाई, रूट पाई बच जाएगा, चार ऊपर, चार बटा तीन रूट पाई, चार बटा तीन रूट पाई। क्लियर हुआ? आ जाइए। क्वेश्चन नंबर पाँच को बहुत बहुत अच्छा बनाया है, बहुत अच्छा बनाया। 2016 जिन्होंने पेपर बनाया, कमाल का बनाया। जानबूझ के देखिए, थोड़ा सा कई बार लेवल खींच ही देते हैं। खींच इसलिए देते हैं, आपको याद है क्या ये बीटा का फॉर्मूला है? तो जवाब है ये बीटा का फॉर्मूला नहीं है, ये बीटा का फॉर्मूला नहीं है। क्यों नहीं है? बीटा का फॉर्मूला बनाया जा सकता है नहीं, क्योंकि वहां पे m माइनस वन पावर होती है, n माइनस वन पावर होती है। तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिए, थोड़ा ध्यान दीजिएगा बेटा। जीरो से वन एक्स, ये जो स्मॉल एम है इसको कैपिटल एम माइनस वन लिख लीजिए, ठीक है। वन माइनस एक्स, जो स्मॉल एन है उसको कैपिटल एन माइनस वन लिख लीजिए, हो गया। ये डी एक्स, इसी का ही एक फॉर्म और होता है जिसे कहते हैं अनंत रूप, जीरो से लेकर अनंत तक x की पावर m माइनस वन बटा वन प्लस एक्स की power capital M plus N, ठीक है। अब इससे आपका ये दोनों बराबर का चिन्ह है, इससे मैच कर रहा है, लेकिन कंपेयर करिए पहले, पहले कंपेयर करिए कि क्या है यहाँ पे। यहाँ स्मॉल एम जो है वो कैपिटल एम माइनस वन के बराबर है, इसलिए स्मॉल एम माइनस वन बराबर हुआ आपका स्मॉल एम, जिससे कैपिटल एम बराबर आ गया कैपिटल एम प्लस वन। इसी प्रकार से आप इसका मान निकाल लीजिए कैपिटल एन का, ये आ जाएगा आपका एन है स्मॉल एन प्लस वन आ गया, आ गया। अब ये मान ले जाके यहाँ इस वाले फॉर्मूले में रख दीजिए, जीरो टू इनफाइनाइट एक्स की power capital M minus one, जिसका मान हो जाएगा स्मॉल एम बटा वन प्लस एक्स की power m plus n, capital M plus capital N, दोनों को जोड़ने पर small m plus small n plus two हो जाएगा। ये लीजिए, ये हो गया आपका। अब कंपेयर कीजिए कि पी कितना है, ये रहा पी, पी कितना है, इतना है। अब क्या खेल खेला है इस क्वेश्चन बनाने वाले ने, क्योंकि इसको पता है माइनस प्लस तो हम जैसे चिल्लर है, चिल्लर कौन हिसाब किताब में रखता है, आप रखते हैं कि जेब में कितने सिक्के, अगर एक दो सिक्का कम ज्यादा हो गया फर्क पड़ता है नहीं। तो जानबूझ के क्वेश्चन को बनाया गया कि एम ना रख के यहाँ एम माइनस वन ना रखे, क्योंकि अगर यहाँ m minus one, m minus one, m minus one रखा होता तो पी एम प्लस एन हो जाता, जो कि ऑप्शन नंबर वन में है। जानबूझ के इसने खेल खेला, ट्रिक खेली है कि एम प्लस वन दे दो सीधा ही, क्योंकि बच्चों ने रटा हुआ है, बच्चों ने तो रटा हुआ है क्योंकि एक्स की पावर एम, अब कौन माइनस वन प्लस वन का ध्यान रखेगा, वन प्लस एक्स की पावर बट्टे जो फॉर्मूला होता है वो होता है एक्स की पावर एम माइनस वन बटा वन प्लस एक्स की पावर एम प्लस एन होता है। तो पी बराबर एम प्लस वन हो गया, सीधा एम प्लस वन लगाएगा, सीधा गलत और गया काम से, ठीक है। और जो सही ऑप्शन है वो देखिए कहाँ है, वो डी में डाला हुआ है। सही ऑप्शन कहाँ डाला हुआ है, डी में। क्यों? क्योंकि डी तक कौन पहुंचेगा, ए पे निशान लगा के निकल लेगा बंदा। और वैसे भी प्रेशर होता है एग्जाम में तो कि फटाफट करो, पता नहीं कितने क्वेश्चन छूट जाएंगे, तो वो प्रेशर में जल्दी टिक मारेगा, जाएगा काम से। तो ध्यान रखिएगा, कमाल का क्वेश्चन बनाया है, फॉर्मूले का सही उपयोग करना सीखिए। इस पावर की तुलना होती है एम माइनस वन से, इस पावर की तुलना होती है एन माइनस वन के साथ, तो इससे आपको कैपिटल एम कैपिटल एन का मान मिल जाएगा। वो ले जाकर आप दूसरे वाले फॉर्मूले जो अनंत वाला समाकलन का फॉर्मूला है बीटा का, उसमें रखिए तो आपको पी का मान मिल जाएगा। अच्छा था ना, कई बार खेल खेल जाता है पेपर वाला भी, और कई बार ऐसा भी खेल खेलता है कि भाई सीधा फॉर्मूला ही बता दो, ये रहा, सीधा फॉर्मूला बता दो कि बीटा गामा का संबंध कौन सा है। कोशिश की है, एक बार उल्टा लिखा है, एक बार सीधा लिखा है, देखिए लिखा है ना, जानबूझ के लिखा है। कईयों को यही नहीं पता कि कौन सा ऊपर होगा कौन सा नीचे होगा। रिपीट कर रहा हूँ, सत्तर परसेंट लोगों को नहीं पता है बेटा। आपको लगता होगा सत्तर परसेंट लोगों को नहीं पता कि कौन ऊपर होता है। छोड़िए, कईयों को गामा बीटा के बारे में नहीं पता, ऊपर नीचे तो दूर की बात है। अच्छा है ना, ये बढ़िया क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बता सकते हैं कौन सा है? दो हज़ार ग्यारह का क्वेश्चन है ये, बता सकते हैं कैसा है, कहाँ से आया ये? वही दो हज़ार ग्यारह में ऐसा सिंपल भी पूछा है, दो हज़ार ग्यारह में ऐसा क्वेश्चन भी पूछा है। ये क्या है? दो की पावर आ रही है तो लीजेंडरी द्विगुणक को याद कीजिए, कहीं ना कहीं लीजेंडरी द्विगुणक है। क्या होता है लीजेंडरी द्विगुणक? Gamma M, gamma M plus एक बटा दो बराबर root pi two to the power two M minus one और गामा टू एम। और मुझे कैसे पता चला ये, क्योंकि दो गामा यहाँ पे भी आ रहे हैं, दो गामा यहाँ पे भी आ रहे हैं, तो मुझे लगा क्योंकि ज़्यादा कुछ तो फॉर्मूले है ही नहीं, तो इन्हीं में से कुछ ना कुछ यूज़ किया गया हो। तो बताइए एम क्या रखा गया? एम रखा गया पी प्लस वन बटा दो, तो एम बराबर हुआ पी प्लस वन बटा दो, ये हम यहाँ पे रखते हैं। और जैसे यहाँ रखेंगे ये हो जाएगा गामा पी प्लस वन बटा दो, ये हो जाएगा गामा पी प्लस वन बटा दो लघुत्तम लेके हो जाएगा पी प्लस टू बटा टू, रूट पाई बटा पी प्लस वन रखेंगे टू से टू कट जाएगा, एक से एक कट जाएगा, टू की पावर पी हो जाएगा। गामा यहाँ टू रखेंगे टू से टू कट जाएगा, गामा पी प्लस वन हो जाएगा। हो गया, क्लियर है? टू की पावर पी हमें उधर नहीं चाहिए क्योंकि क्वेश्चन में इधर दी हुई है, इधर दी हुई है तो इधर ले आइए, आ जाओ भाई, टू की पावर पी इधर आ जाओ, gamma P plus one, gamma P plus two बटा टू और रूट पाई और गामा पी प्लस वन। तो आपका आंसर हुआ gamma P root pi gamma P plus one, root pi gamma P plus one कहाँ है भैया? ये रहा, ये आपका आंसर हुआ। तो ये बेटा पहले जो पुराने पेपर हो चुके हैं ग्यारह पंद्रह, ग्यारह तेरह पंद्रह, उनके क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका। ये सेकंड ग्रेड के, सेकंड ग्रेड के, लेकिन ये मत सोचिएगा ये सेकंड ग्रेड में ही आए हुए ना। बीटा गामा संबंध जो है वो फर्स्ट ग्रेड में भी पहले पूछा जा चुका है, इवन यूपी में पीजीटी टीजीटी वहाँ पे भी ये पूछा गया, पता नहीं कितनी बार पूछा गया, लीजेंडरी द्विगुणक पूछा गया है, वो सारे मैंने नहीं कराया क्योंकि वो फॉर्मूले हैं, बार बार लिखने का क्या फ़ायदा, तो वो क्वेश्चन आ चुके हैं। चलिए थोड़ा सा और फर्स्ट ग्रेड के जो क्वेश्चन है कुछ इक्के दुक्के हैं मेरे पास, वो मैं आपको करवा देता हूँ क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन फर्स्ट ग्रेड में भी नहीं आए हुए हैं, ज़्यादातर सेकंड ग्रेड में ही, सेकंड ग्रेड का टॉपिक है, सेकंड ग्रेड में एक क्वेश्चन वो ज़रूर डालता है, फर्स्ट ग्रेड में डालता है नहीं डालता इसकी कोई गारंटी नहीं है। आइए बात करते हैं फर्स्ट ग्रेड दो हज़ार अट्ठारह का जो एक क्वेश्चन है वो मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करवा देता हूँ। वो है beta M plus half M plus half. इसका आंसर बताइए। और आंसर जो है, जो भी आंसर ऑप्शन में दिया गया है वो सब बीटा एम एम के पदों में दिए गए हैं, तो इसका रिलेशन बीटा एम एम के साथ कैसे हो सकता है ये आपको बताना है। क्वेश्चन तो पूछा गया कि beta M plus half M plus half किसके बराबर है, तो जो चारों ऑप्शन है उसमें बीटा एम एम दिया हुआ है, किसी में बीटा एम एम ऊपर है, किसी में नीचे है, और उसके साथ में दो आती है या पंजा जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा जिसकी जरूरत है वो दिया गया है। तो बताइए कौन सा सही है। तो आइए मैं आपको उसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश हम करते हैं। तो बीटा का गामा से संबंध होता है, ये तो आप जानते ही हैं। आइए जानते हैं तो सॉल्व करते हैं। ये हो गया आपका gamma, gamma M, gamma N. अच्छी बात है कि एम और एन दोनों एक ही है। गामा एम गामा एन बट्टा गामा एम प्लस एन, दोनों को जोड़ेंगे तो एम और एम दो एम हो जाएंगे और आधा और आधा मिला के एक हो जाएगा। इसे इक्वेशन वन नाम दे दीजिए। बीटा एम एम जो है, जो क्वेश्चन के ऑप्शन में दिया हुआ है, इसका मतलब ये भी कहीं ना कहीं काम आएगा, तो बना लेते हैं gamma M gamma M gamma M plus M two M. ये हो गई आपकी इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, अब मैं दोनों इक्वेशन को गुणा करूंगा। क्यों गुणा करूंगा अभी आपको समझ में आ जाएगा। समीकरण एक गुणा दो, दोनों की गुणा करने पर जब एल एच एस गुणा होंगे, beta M plus half M plus half into beta M M, और इस तरफ आपका आ गया इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर, दोनों को एक साथ लिख लेते हैं, gamma M gamma M plus half का स्क्वायर। ठीक है, अब नीचे वालों को भी थोड़ा सा देखिए, गामा का पुनरावर्ती सूत्र अगर मैं लगाऊं तो टू एम बाहर आ जाएगा, याद है gamma N plus N, gamma N plus N याद है? नहीं याद है, नहीं याद है तो याद कर लीजिए। गामा एन प्लस वन बराबर होता है एन गामा एन, गामा में एक कम कर दीजिए, उतना ही बाहर लिख लीजिए, उतना ही अंदर लिख लीजिए, तो ये टू एम प्लस वन है तो टू एम बाहर आ जाएगा और ये बन जाएगा गामा टू एम, और ये भी टू एम है तो गामा टू एम का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब ऐसा क्यों कर रहे हो आप? ऐसा इसलिए कर रहा हूँ बेटा कि मुझे एक फॉर्मूला दिख रहा है जो आपको दिखना चाहिए, अगर नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, आने वाले टाइम में दिखने लग जाएगा। अब कौन सा फॉर्मूला है? ये है लीजेंड्रे द्विगुणक। दिखाई दिया? ये लीजेंड्रे द्विगुणक है। ऊपर चलिए, लीजेंड्रे द्विगुणक क्या मैं यहाँ लिख देता हूँ, याद है वैसे तो आप पढ़ के आए हैं अभी। Gamma M gamma M plus एक बटा दो, उधर गामा टू एम जो होता है वो हम इस तरफ ला रहे हैं बट्टे में, रूट पाई बटा two to the power two M minus one. जब आप ये मान यहाँ रखेंगे तो जाएगा एक बटा टू एम, ये हो गया आपका रूट पाई बटा two to the power two M minus one की पावर टू, जो कि हो गया आपका पाई बटे एम आपका रहने दीजिए, टू की एक पावर इसके साथ जुड़ जाएगी और ये पहले स्क्वायर कर दीजिए, स्क्वायर करते ही दो की पावर चार एम माइनस टू हो जाएगा, फिर ये एक पावर और जुड़ जाएगी तो ये टू की power four M minus one हो जाएगा। ये आपका आंसर आ गया, यही ऑप्शन में भी है।
ठीक है, क्लियर हुआ। और ये जो बीटा एम एम है ये इस तरफ नहीं है, बीटा एम एम इस तरफ है, क्योंकि हमें जो क्वेश्चन में पूछा गया वो सिर्फ इतना है कि beta m by two, m by two इसके बराबर है, तो ये बराबर है पाई बटे एम टू की power four m minus one into beta m m, इसके बराबर है। ये ऑप्शन है, ये, ये ऑप्शन में दिए गए हैं। ऐसे में कोई में बीटा एम एम ऊपर दिया है, कोई में नीचे दिया है, किसी में टू की पावर टू एम दी है, इस तरीके से थोड़ा खेल किया गया। तो ये क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है। क्लियर है यहाँ तक, आ गया समझ में? चलिए अब एक क्वेश्चन मैं आपको कॉलेज लेक्चरर के भी कुछ क्वेश्चन करवा देता हूँ, ताकि उससे और वैसे तो देखिए हाई लेवल का कुछ नहीं है कि ऐसा नहीं कि कोई कॉलेज लेक्चर में आया हुआ तो कोई आसमान फाड़ के आया हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है। वहाँ पे भी इजी क्वेश्चन होते हैं, हमारे सेकंड ग्रेड में भी टफ क्वेश्चन होते हैं, ठीक है ना। सब जगह एक मिक्स चलता है, ऐसा नहीं कि बहुत ही फ़र्क पड़ता है, ऐसा नहीं है। हाँ ठीक है, कंपटीशन टफ है तो बच्चे कंपटीशन देते हैं तो मेरिट को अपने आप ही ऊपर कर देते हैं। तो पेपर बनाने वाला ऐसा नहीं कि बहुत ही ढूंढ के ऐसे ही ला रहा है लाजवाब क्वेश्चन जो बस तब कोई ना कर पाए, सिर्फ कॉलेज लेक्चर ही कर पाए, ऐसा नहीं है। ठीक ठाक क्वेश्चन वहाँ पे भी मिलते हैं, ठीक ठाक हमारे पास भी मिलते हैं। चलिए एक क्वेश्चन कराता हूँ, जीरो टू लेके इनफाइनाइट तक sine x square d x. देखिए ऐसे क्वेश्चन आप नॉर्मल तरीके से नहीं कर सकते, ठीक है। ये कॉलेज लेक्चर का पुराने पेपरों में है। Zero to infinite sine x square d x. अब इस क्वेश्चन को करने के लिए आप सीधा साइन एक्स तो है नहीं, साइन एक्स स्क्वायर है, इसको करने के लिए आपको करना पड़ेगा माना एक्स स्क्वायर को वाई मानना होगा, और वो जो फॉर्मूला मैंने आपके लिए छोड़ रखा था पहले ऊपर बताया था कि ये इंटीग्रेशन हमारे बहुत काम आता है, वो अब काम आएगा। जो पहले बहुत काम आता था वो आज काम आएगा। देखिए ये हमारा अवकलन हो गया, लिमिट में कोई फ़र्क पड़ना नहीं है कि जीरो रखोगे तो जीरो आएगा, अनंत रखोगे तो अनंत आएगा। तो लिमिट आपकी एज इट इज़ रहेगी जीरो टू इनफाइनाइट, ठीक है। साइन और एक्स स्क्वायर की जगह वाई आ गया, डी एक्स की जगह आपका एक बटा दो जो कि बाहर लिख लेते हैं, वाई की पावर माइनस हाफ और डी वाई, ये लीजिए ये आ गया। अब किससे कंपेयर करने के लिए मैंने कहा था, फॉर्मूला आपको बता देता हूँ, वैसे मैं ऊपर वहाँ लिखवा चुका हूँ, यहाँ पे दोबारा लिख देता हूँ। जीरो टू इनफाइनाइट एक्स की power n minus one sine b x और डी एक्स, इसका जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है गामा एन बी की power n sine n into pi by two, ये फॉर्मूला होता है। कंपेयर करना होता है पावर को एन माइनस वन के साथ, तो ये पावर एन माइनस वन के साथ कंपेयर हो जाएगी, एन माइनस वन बराबर माइनस हाफ, जिससे एन का मान आ गया प्लस का हाफ, हो गया एन क्लियर। वाई का जो गुणांक है यानी जो एक्स का गुणांक है वो बी कहलाता है, बी यहाँ पर एक है, बी एक हो गया, एक बटा दो ऑलरेडी आपका पहले से ही बाहर खड़ा है, ये तो आप घर से ही लेके आए थे, एक बटा दो बाहर रहने दीजिए। गामा एन, एन का मान एक बटा दो, बी का मान एक, एक की पावर एक बटा दो, साइन एन का मान एक बटा दो रखते ही पाई बटा दो गुणा होके पाई बाई फोर हो गया, ये पाई बाई फोर हो गया। साइन पाई बाई फोर का मान होता है एक बटा रूट दो, तो ये एक बटा रूट दो आ गया। गामा एक बटा दो का मान रूट पाई, रूट पाई आ गया। एक का वर्गमूल एक होता है, ये एक बटा अंडर रूट दो हो गया। अब आप चाहें एक बटा दो को बाहर लिख लीजिए, इन दोनों को एक साथ भाई भाई को साथ रख लीजिए, पाई बटा दो अंडर रूट एक साथ आ गया। ये क्वेश्चन कॉलेज लेक्चर में आया हुआ है और कॉलेज लेक्चर वाले कहीं ना कहीं कभी ना कभी सेकंड ग्रेड में पहुंच ही जाते हैं, तो थोड़ी सी इस पर नज़र रखिएगा। चलिए एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं, वो भी कॉलेज लेक्चरर का ही क्वेश्चन है। एक चीज़ याद रखिएगा, बीटा गामा में ज़्यादा सामान नहीं है। अगर आपने डॉक्टर गोखरू वाली बुक निकाली हुई है और वो निकाल ली है तो यूं मानिए कि आप चाहे फर्स्ट ग्रेड में जाएं, चाहे आप सेकंड ग्रेड में जाएं, चाहे कॉलेज लेक्चरर में जाएं, कहीं भी आपको परेशानी नहीं आने वाली है। वादा करता हूँ, कहीं भी परेशानी नहीं आने वाली है। ये किसके बराबर है? ये गोखरू का एग्जाम्पल है, कॉलेज लेक्चरर में आया हुआ है, गोखरू का एग्जाम्पल है। डॉक्टर गोखरू नवकार पब्लिकेशन की किताब खोलिए, एग्जाम्पल में मिल जाएगा आपको। ठीक है, करना क्या है, बीटा गामा की जो परिभाषा है उससे स्टार्ट करना है। बीटा की परिभाषा से स्टार्ट करना है। क्या है परिभाषा? Zero to infinite y max की जगह वाई लिख रहा हूँ, वाई की पावर एम माइनस वन बटे वन प्लस वाई की पावर एम प्लस एन। अब आपको देखना है कि ये जो आंसर पूछा गया है ये क्या करने पर चेंज हो जाएगा। तो साफ दिख रहा है, एकदम क्लियर दिख रहा है कि भाई बी बाहर निकाल लूँ तो ए एक्स बटा बी, वाई की जगह अगर मैं ए एक्स बटा बी लिख देता हूँ तो ये कन्वर्ट हो जाएगा। तो बस यही करना है, वाई की जगह ए एक्स बटा बी मानने पर। अब सोचिए क्यों माना, क्योंकि वाई की जगह जब मैं ए एक्स बटा बी लिखूंगा, लघुत्तम लेने में बी यहाँ जाएगा, ये बन जाएगा जो चाहिए, बस इतना ही खेल है साहब। डी वाई की जगह ए बटा बी आपका बाहर, एक्स की जगह डी एक्स, लिमिट में कोई फर्क नहीं पड़ना, जीरो रखेंगे तो जीरो आएगा, अनंत रखेंगे तो अनंत आएगा। रख के देख लीजिए, क्योंकि जीरो रखेंगे एक्स का मान निकालेंगे तो जीरो आएगा, अनंत रखेंगे अनंत के साथ कुछ भी जाए वो तो अनंत ही करता है, वो अनंत हो गया। तो लिमिट के तो जरा सा भी फर्क नहीं पड़ेगा। लिमिट पहले भी स्वस्थ थी, अभी भी स्वस्थ है। तो जीरो से लेकर अनंत तक y की जगह क्या रखना है, ए एक्स बटा बी रखना है। ये रख दिया ए एक्स बटा बी की पावर कितनी, एम माइनस वन, ठीक है साहब, बटा लघुत्तम वघुत्तम ले लेता हूँ, निपटाई लेता हूँ, लेट क्यों करें। तो ये हो जाएगा b प्लस ए एक्स बटा बी की power m plus n d y a बटा बी और डी वाई की जगह डी एक्स आ गया। ए बटा बी की टोटल पावर का हिसाब किताब कर लीजिए। ए बटा बी की पावर एम माइनस वन ये आ गई, एक पावर ये हो गई तो ए बटा बी की पावर एम हो गई, तो यानी ए की पावर एम बी की पावर एम हो गई। ठीक है, चिंता मत करिए, एक बी की पावर पलट के और आने वाली है, बी की पावर एम प्लस एन ऊपर आने वाली है, पलट के ऊपर आ गई।
ज़ीरो टू इनफाइनाइट और x की पावर बची m minus one a x plus b की पावर m प्लस एन और डी एक्स बी की पावर m कट गई बी की पावर एन बच गई। अब इन भाई साहब को हमें तो जो समाकलन है वो चाहिए, ये दोनों चाहिए नहीं। तो इन दोनों को इस तरफ़ भेज दीजिए। आंसर आ जाएगा बीटा एम एन बटा ए की पावर एम बी की पावर एम ये लीजिए आपका आंसर आ गया। ये समाकलन तो पूछा था ये किसके बराबर है तो ये बीटा एम एन बटा ए की पावर एम बी की पावर एन के बराबर है। लीजिए, ये आपका आंसर है। देखिए, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। अगर मैंने पहले कहा, अगर आपने गोखरू की बुक निकाली हुई है, डॉक्टर गोखरू वाली बुक ट्राई की हुई है, नवकार पब्लिकेशन के क्वेश्चन एग्जाम्पल ट्राई किए हुए हैं तो बीटा गामा आपसे बच ही नहीं सकता। बीटा गामा क्वेश्चन आपसे बच ही नहीं सकता सीधा सीधा आपसे सॉल्व होगा। क्लियर है ये? हो गया यहाँ पे। तो ये थे हमारे second grade, first grade, college lecture. ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है ही नहीं, या तो फॉर्मूले पूछेगा या थोड़ा सा घुमा के पूछेगा। पाँच दस क्वेश्चन ट्राई कर लीजिए, प्रैक्टिस शीट में से कर लीजिए, डॉक्टर गोखरू वाली बुक से कर लीजिए, आपका ये एक क्वेश्चन कवर हो जाएगा। ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ में आया होगा, चीज़ें क्लियर हुई होगी। फिर भी कोई डाउट हो, कोई चीज़ हो ना समझ में आई तो बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।